Hello and welcome everyone. This is Mir Faizan and you are watching our YouTube channel apnasirshahid. I hope students कि आप बहुत अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एट्थ क्लास की geography के chapter number 2, that is Land, Soil, Water, Natural Vegetation and Wildlife Resources. तो इससे पहले मैंने चैप्टर नंबर 1 आपका जो था आपकी geography का, वो तो मैंने पढ़ा दिया है, आप चैनल पे देख सकते हैं। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। In a small village in Tanzania, Africa, Mamba gets up very early in the morning to fetch water. एक छोटा सा विलेज है तंजानिया का, ठीक है, तंजानिया जिसका नाम, ये साउथ अफ्रीका का विलेज है। एक बच्ची एक होती है जिसका नाम मम्बा होता है, या लड़की एक होती है, वो सुबह सवेरे उठ जाती है, किस लिए? पानी लाने के लिए, ठीक है। वो पानी एक जगह से, यानी किसी जगह से घर में ले आती है, काफ़ी दूर उसको मंजिल क्रॉस करनी पड़ती है पानी घर में लाने के लिए। She has to walk a long way and return after a few hours. तो उसको क्या करना पड़ता है, एक लंबा रास्ता तय करना पड़ता है, ठीक है, इस पानी को लाने के लिए। वो सुबह के वक्त जाती है, फिर देर से आती है, ठीक है, कुछ घंटों के बाद रिटर्न होती है। Then she then helps her mother in the house and joins her brother in taking care of their goats. तो फिर वो क्या करती है, वो हेल्प करती है अपनी माँ की घर में, ठीक है, घर में जो भी काम काज होता है उसमें, अ, हेल्प करती है। बाद में क्या करती है, अपने भाई के साथ ज्वाइन करती है, ठीक है, और क्या करती है, अपनी गोट्स जो होती है उनका केयर करती है। गोट्स कहते हैं बकरियों को। All her family owns is a piece of rocky land around their small hut. उनके स्मॉल हट के इर्द गिर्द उनकी फैमिली ने एक छोटी सी, छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा अपनाया है, ठीक है, लेकिन वो ज़मीन का टुकड़ा क्या है, रॉकी है, यानी उसमें पत्थर हैं। Mamba's father can barely grow some maize and beans on it after toiling hard. तो मम्बा का जो फादर होता है वो हार्डली, बहुत मुश्किल से क्या करता है, उस पर ग्रो करता है मेज़ यानी मक्की या कि बीन्स, राजमा वगैरह, ठीक है, या कि दालें, बीन्स हम कहेंगे दालों से, ठीक है, बहुत मेहनत करने के बाद। This is not enough to feed their family for the whole year. लेकिन क्या है, जितना वो इस फसल, जो ये फसल उगा रहे हैं, उनकी फैमिली को ये पूरे साल के लिए पूरा नहीं हो रहा है। Peter lives in the heart of sheep rearing region in New Zealand where his family runs a wool processing factory. और इसके बराबर बरक्स अगर हम देखते हैं, जो पीटर है वो कहाँ पे लिव करता है, वो न्यूजीलैंड में रहता है, इस रीजन में, जिस रीजन में शीप रियरिंग होती है, ठीक है, बकरियों को पाला जाता, भेड़ों को पाला जाता है, सॉरी। और वहाँ पर वो क्या करते हैं, अपने वूल प्रोसेसिंग फैक्ट्री एक चला रहे हैं। Every day when he returns from school, Peter watches his uncle taking care of their sheep. हर रोज़ जब पीटर स्कूल से वापस आता है तो वो देखता है कि जो उसका अंकल होता है वो उनकी शीप्स के साथ गया होता है और उनका केयर करता है, ख्याल रखता है। Their sheep sheep yard is situated on a wide grassy plain with hills in the far distance. अब उनका जो शीप यार्ड है, ठीक है, जहाँ पर भेड़ों को रखा जाता है, वो कहाँ है? In the middle of grassy plain, ठीक है, एक मैदान एक है जिसपे कि घास है, ग्रेसी प्लेन कहते हैं जिसपे घास हो, तो उसके बीच में ये शीप यार्ड बनाया हुआ है और जो हिल है उससे काफ़ी दूर है, यानी जो पहाड़ी है उससे काफ़ी दूर है। It is managed in a scientific way using the latest technology. अब जो ये शीप यार्ड है इसको साइंटिफिक तरीके से क्या किया गया है, मैनेज किया गया है, बनाया गया है, ठीक है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ज़रिए से। Peter's family also grow vegetables through organic farming. अब जो पीटर की फैमिली है वो वेजिटेबल्स भी उगाते हैं, यानी सब्जियां भी उगाते हैं, किस तरीके से? ऑर्गेनिक फार्मिंग के तरीके से। Mamba and Peter stay in two different parts of the world and lead very different lives. Mamba और पीटर जो हैं ये दो, दो मुख्तलिफ वर्ल्ड के हिस्सों में रह रहे हैं और बहुत ही अच्छी, मतलब बहुत ही डिफरेंट लाइफ्स गुजार रहे हैं, बहुत ही मुख्तलिफ ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं। The difference is because of difference in the quality of land. ये डिफरेंस इसलिए है क्योंकि दोनों रीजन्स में डिफरेंट क्वालिटी ऑफ लैंड है, Soil की क्वालिटी डिफरेंट है, वाटर की अरेंजमेंट डिफरेंट है, ठीक है, ठीक है। Natural Vegetation भी जो है ये भी डिफरेंट है, एनिमल्स जो हैं ये भी डिफरेंट है, एक के पास शीप है और एक के पास गोट्स हैं, ठीक है। और टेक्नोलॉजी जो है दोनों के पास डिफरेंट है, एक के पास एडवांस्ड टेक्नोलॉजी है और एक के पास पुरानी टेक्नोलॉजी है, ठीक है, ट्रेडिशनल वे है काम करने का। The availability of such resource is the main reason places differ from each other. अब अवेलेबिलिटी ऑफ जो resources है ना, ये इनका मेन रीज़न है कि एक रीजन को या एक प्लेस को डिफर कर रहा है दूसरे प्लेस से। अब यहाँ हमारे लिए फैक्ट एक रखा है, let's go for it. Do you know, क्या आप जानते हैं 90% of the world population occupies only 30% of the land area. 90% या कि 90% जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है वो सिर्फ 30% लैंड पे रह रही है। The remaining 70% of land is either sparsely populated और अनइनहेबिटेड, ठीक है। तो जो बाकी 70% ज़मीन है या कि उस पर लोग दूर दूर कहीं कहीं रह रहे हैं, स्पार्सली पॉपुलेटेड उसी कहते हैं, या कि बिल्कुल रहते ही नहीं है, अनइनहेबिटेड, ठीक है, यानी कि बिल्कुल उस पर बिल्कुल रह ही नहीं रहे हैं।
अब हमारा टॉपिक है लैंड। तो चलो देखते हैं लैंड क्या है। Land is among the most important natural resources. अगर नेचुरल resources की बात करते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है, उसको हम लैंड भी कहते हैं। It covers only about 30% of the total area of the earth surface and all the parts of this small percentage are not habitable. Land जो है ये सिर्फ 30% है अर्थ के सरफेस पे, ठीक है। और जो सारी 30% है, जैसे आपको मैंने इससे पहले भी कहा कि सारी की थर्टी की थर्टी परसेंट पे लोग नहीं रह रहे हैं, आधी जो है इसमें से स्मॉल परसेंटेज वो नॉट हैबिटेबल है, यानी कि उस पर कोई नहीं रह रहा है। The uneven distribution of population in different parts of the world is mainly due to varied characteristics of land and climate. अब जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन है वर्ल्ड के मुख्तलिफ हिस्सों में, ठीक है, ये क्यों है? क्लाइमेट और लैंड की डिफरेंस की वजह से, ठीक है। अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन किससे कहते हैं? आधी जगहों पर बहुत घनी आबादी है और आधी जगहों पर बहुत कम आबादी है, ठीक है। कम लोग आधी जगहों पर रह रहे हैं और आधी जगहों पर बहुत ज़्यादा घने लोग रह रहे हैं, ठीक है। ये किस वजह से है? लैंड और क्लाइमेट की वजह से। The rugged topography, steep slopes of the mountains, low lying areas susceptible to water logging deserts areas, thick forests, forested areas are normally sparsely populated or uninhabited. तो ठीक है, अब देखते हैं जो रगड टोपोग्राफी है, ठीक है, ख़राब टोपोग्राफी जहाँ पर ख़राब लैंड है, ठीक है, जहाँ पत्थर के टीले हैं वगैरह हम यूँ मान लेते हैं, ठीक है, जहाँ छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं या कि स्टीप स्लोप्स हैं, ठीक है, माउंटेन्स पे बहुत कम लोग रहते हैं। लो लाइंग एरियाज़, ठीक है, अब लो लाइंग एरियाज़ जिसमें कि पानी ज़्यादा रहता है, ठीक है, वहाँ भी लोग कम रहते हैं। डेजर्ट एरिया है तो वहाँ भी लोग कम रहते हैं। थिक फॉरेस्टेड एरिया है, डेजर्ट एरिया की अगर बात की जाए तो देखो हमारा सहारा डेजर्ट है, वहाँ पॉपुलेशन नहीं है, ठीक है। इसी तरह से अगर थिक फॉरेस्टेड एरिया की बात करें जैसे कि अमेजन है, ठीक है, बहुत घने जंगल होते हैं, वहाँ भी लोग नहीं रहते हैं। यहाँ लोग रहते हैं लेकिन बहुत कम रहते हैं, ठीक है, स्पार्सली पॉपुलेटेड, बिल्कुल कम रहते हैं और एक बहुत दूर दूर रहते हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है। फॉर एग्जांपल बड़ी डिस्टेंस होती है इनके दरमियान में, जिस तरह के सिटीज़ में होता है इस तरह से वो नहीं होते हैं। Plains and rivers valleys offer suitable land for agriculture. अब प्लेन्स की अगर बात करते हैं या कि वैलीज की बात करते हैं तो ये बड़ी बड़ी सूटेबल होती है किसके लिए? एग्रीकल्चर के लिए। Hence these are the densely populated areas of the world. तो इस तरह से क्या होता है, ये बहुत ही घने पॉपुलेटेड एरियाज होते हैं वर्ल्ड के, नहीं कि हमारी कंट्री के, वर्ल्ड के, ठीक है। आप अक्सर देखते हो जहाँ पर दरिया होते हैं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन आपने पढ़ा होगा। इंडस क्या है हमारा, ये हिस्ट्री का आपका टॉपिक है। इंडस एक हमारा दरिया है, ठीक है, रिवर एक है। तो उस रिवर के इस साइड में भी सेटलमेंट थी, दोनों साइड में सेटलमेंट थी। वो क्यों थी? क्यों? बिकॉज ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी, ठीक है। और जो वहाँ की Soil होती है मोस्टली क्या होती है, वो फर्टाइल होती है, एलुवियल Soil होती है, ठीक है। इसको भी आपको आगे पढ़ाएंगे किसी टॉपिक में, टेंथ में आप पढ़ोगे। अब हमारे पास है लैंड यूज़, ठीक है। लैंड यूज़ क्या है? Land is used for different purposes such as agriculture. Land जो है ये डिफरेंट पर्पज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, जैसे कि एग्रीकल्चर है, फॉरेस्ट्री है, माइनिंग है, बिल्डिंग हाउसेज है, रोड्स है और सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज है, ठीक है। इन कामों के लिए क्या की जाती है, लैंड को इस्तेमाल किया जाता है। This is commonly termed as land use. अगर अक्सर आम ज़बान में हम कहेंगे, ठीक है, आम बोली में अगर हम कहेंगे, आम भाषा में हम कहेंगे, तो इसे हम लैंड यूज़ कहते हैं। Can you list out the different way in which Mamba's and Peter's family use their land? क्या आप डिफरेंट वेज हमें कह सकते हो जिसमें मम्बा है या कि पीटर है, उनकी फैमिलीज डिफरेंट तरीके से क्या कर रही हैं, अपनी लैंड को यूज़ कर रही हैं। जैसे कि मम्बा का फादर जो है वो अपनी लैंड में क्या उगा रहा है, मेज़ उगा रहा है और बीन्स उगा रहा है, ठीक है। तो इसके बरक्स अगर हम देखते हैं, अ, पीटर की फैमिली जो है वो अपनी लैंड को अलग तरीके से इस्तेमाल कर रही है, ठीक है। उन्होंने ऑर्गेनिक, अ, तरीके से क्या उगाई है, सब्जियां उगाई हैं, और वो क्या करते हैं, एक फैक्ट्री है उनके पास, वूल की फैक्ट्री है, वो फैक्ट्री उन्होंने अपनी लैंड पे सेटल की है, ठीक है। तो डिफरेंट तरीके हैं इन दोनों के आपस में से। The use of land is determined by physical factors such as topography, Soil, climate, minerals and availability of water. जो लैंड का इस्तेमाल है ये डिटरमाइन किस तरह से किया जाता है, इसके फिजिकल फैक्टर्स से, ठीक है। फिजिकल फैक्टर्स जैसे कि टोपोग्राफी, लैंड कैसी है, ठीक है, स्टीप ज़्यादा है, ठीक है, किस तरह का इसका स्ट्रक्चर है, पथरीली है वगैरह वगैरह, इसमें ये चीज़ें आती हैं। Soil कैसी है इसकी, ज़रख़ेज़ है कैसी है, क्लाइमेट वहाँ का कैसा है, कौन से क्लाइमेटिक जोन में है, ठीक है, टॉरिड क्लाइमेट जोन में है या कि ट्रॉपिकल में है या कि सब ट्रॉपिकल में है, कौन से जोन में रहते हैं। मिनरल्स कैसे हैं ज़मीन के, ठीक है, या कि वाटर की कितनी अवेलेबिलिटी है ज़मीन के पास, ये सब इसके फिजिकल फैक्टर्स हैं। Human factors such as population and technology are also important determinants of land use pattern. ये तो होगी लैंड यूज़ की बात, ठीक है, इन चीज़ों के मुताबिक लैंड यूज़ होती है। लेकिन अगर ह्यूमन फैक्टर्स की बात करते हैं जैसे कि पॉपुलेशन और टेक्नोलॉजी, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं किसके लिए, determinants of land use pattern, land को किस तरह से ये इस्तेमाल करते हैं। Land can also be classified on the basis of ownership as, land जो है उसको इस बेस पे भी क्या किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है ओनरशिप की बेस पे, ठीक है। ये किसकी लैंड है, एक बंदे की लैंड है, दो बंदे की लैंड है, ठीक है, ये किस तरह की लैंड है, एक फैमिली की लैंड है।
तो यहाँ पर किस तरह से डिवाइड किया गया है, इनको क्लासीफाई किया गया है, private land and community land. Ownership की बेस, ओनरशिप की बेस पे अगर हम क्लासीफाई करते हैं लैंड को तो किस तरह से करेंगे, private land and community land. Private land is owned by individuals, whereas community land is owned by the community for common use like collect, collection of fodder, fruits, nuts और मेडिकल हर्ब्स। तो प्राइवेट लैंड जो है उसको किसने ओन किया है, इंडिविजुअल ने, ठीक है, एक दो बंदों की होती है। कम्युनिटी लैंड जो होती है उसको कम्युनिटी ओन किया होता है, ठीक है, वो सारी कम्युनिटी की होती है, ठीक, कॉमन यूज़ के लिए, जैसे कि उसमें से फॉडर कलेक्ट करते हैं, फ्रूट्स कलेक्ट करते हैं, नट्स, मेडिकल हर्ब्स वगैरह। These community lands are also called common property resource. अब जो ये कम्युनिटी लैंड है ना, इनसे क्या कहते हैं, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स, ठीक है। कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स यानी कि वो रिसोर्स जिसको हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है। People and their demands are ever growing but the availability of land is limited. लोग जो हैं और जो इनकी डिमांडें हैं ये ग्रो हो रही हैं, लेकिन जो लैंड है ये लिमिटेड है। तो हम देखते हैं पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, ठीक है, पॉपुलेशन में तो डिक्रीमेंट उतना नहीं हो रहा है, ठीक है, और जो पॉपुलेशन की क्या है, जो पीपल की डिमांड्स हैं वो भी इंक्रीज हो रही हैं, ठीक है, लेकिन जो लैंड है ना वो लिमिटेड है। The quality of the land also differ from place to place. अब जो क्वालिटी होती है लैंड की वो डिफर करती है, मुख्तलिफ होती है हर जगह पर, ठीक है, हर जगह पर एक जैसी लैंड नहीं होती। People started encouraging encroaching the common lands to build up commercial areas, housing complexes in urban areas and to expand the agricultural lands in the rural areas. अब लोग जो हैं इन्होंने इनकरेज किया, अपने कब्जे में लाया किसको, कॉमन लैंड्स को, ठीक है, किस लिए, कमर्शियल एरियाज की अगर बात करें तो यहाँ पर हाउसिंग कम्प्लेक्सेस बनते हैं, ठीक है। अर्बन एरियाज की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर एक्सपेंड करते हैं, ठीक है, इन चीज़ों के लिए, ठीक है, हाउसिंग कम्प्लेक्सेस, फैक्ट्रीज वगैरह के लिए, ठीक है, अर्बन एरियाज की अगर बात करते हैं। अगर इसके बरक्स हम बात करते हैं रूरल एरियाज़ की, तो वो लैंड को किस लिए इनक्रोच कर रहे हैं, ठीक है, एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है। Today the vast changes in the land use pattern also reflect the cultural change in our society. अगर आजकल हम देखते हैं जो बड़ी बड़ी चेंजेस हो रही हैं लैंड यूज पैटर्न में, ठीक है, इससे क्या हो रही है, हमारी कल्चर की में भी चेंजेस आ रही हैं और हमारी सोसाइटी में भी चेंजेस आ रही हैं, ठीक है। अगर लैंड को ज़्यादा एग्रीकल्चर में आप कन्वर्ट करोगे तो ठीक है, ये एग्रीकल्चरल सोसाइटी बन जाएगी, ठीक है। अगर आप ज़्यादा उसको किसके लिए इस्तेमाल करोगे, कमर्शियल पर्पज़ के लिए, अगर उसमें फैक्ट्री डालोगे या कि इंडस्ट्री डालोगे तो वो इंडस्ट्रियल एरिया बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये हम तक डिपेंड है कि हम किस तरह से लैंड को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है।
Land degradation, landslides, soil erosion, desertification are the major threats to environment because of the expansion of agriculture and construction activities. Land degradation ठीक है, ज़मीन का ख़राब हो जाना, लैंडस्लाइड्स आ जाते हैं, ठीक है। लैंडस्लाइड्स किस तरह कहते हैं, मान लो ये एक पहाड़ है, ठीक है, for example this is this is rock, ठीक है, यहाँ से कट हो जाएगा ये रॉक, इधर से कट हो जाएगा और ये हिस्सा नीचे गिर आएगा, ठीक है, इसे कहेंगे लैंडस्लाइड्स, या किसी एक साइड से गिर आएगा तो इसे कहेंगे हम लैंडस्लाइड्स। Soil इरोजन होता है, ज़मीन ख़राब, ये मिट्टी ख़राब हो जाती है, ठीक है, ये कभी बह जाती है, कभी किस तरह से। Desertification are the major threat to environment. Desertification किससे कहते हैं, खुश्क साली होने से, ठीक है, डेजर्ट बन जाता है बड़ा सा एरिया, ठीक है। तो इसके पीछे किसका हाथ है, इन चीज़ों के पीछे, जब हम एक्सपेंड करते हैं एग्रीकल्चर को, ठीक है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल लिख देता हूँ। अगर आपको एग्रीकल्चर के लिए ट्रीज़ कट करने पड़ेंगे, जब आप ट्रीज़ को काटोगे, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन करोगे, तो उससे क्या होगा, Soil इरोजन भी होगा, लैंडस्लाइड्स भी आएंगे, लैंड डिग्रेडेशन भी होगा और डिजर्टिफिकेशन भी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के भी बहुत सारे ऐसे, उम, असर हैं जिससे क्या होता है, डिजर्टिफिकेशन हो जाता है। होप कि आपको अच्छी तरह से समझ आया होगा, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ लैंड रिसोर्स। अब हमारे पास जो ज़मीन एक रिसोर्स है, इसको हम किस तरह से कंजर्व करें, ठीक है, किस तरह से बचा के रखें, ठीक है, इन डैमेज से, जैस-, जैसे कि डिफॉरेस्टेशन है, एफ-, क्या कहेंगे हम इससे, डिजर्टिफिकेशन है, लैंडस्लाइड्स हैं, बाकी जो इफेक्ट्स हैं हमारी लैंड पे, ठीक है, इनसे हम अपनी लैंड को किस तरह से बचाएं, यूँ मान लो आप। Growing population and their ever growing dreams, sorry, growing population and their ever growing demands has led to large scale destruction of forest cover and arable lands, uh, and has created a fear of losing their natural resource. अब जब पॉपुलेशन ग्रो हो रही है और उनकी डिमांड्स भी ग्रो हो रही हैं, तो इससे क्या हो गया, लार्ज डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, ठीक है। जब लैंड की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तो जाहिर सी बात है कि जो विलेजेस में लोग रह रहे होंगे या कि रूरल एरियाज़ के लोग होंगे वो फॉरेस्ट को काटेंगे, ठीक है, वो फॉरेस्ट कवर को कट कर देते हैं। और इसी तरह से एरेबल लैंड हैज़ क्रिएटेड, तो इसी तरह से एरेबल लैंड जो है, इससे क्या हो रहा है कि हमारे जो, अ, लैंड है नेचुरल रिसोर्स, इसको खोने का हमें डर है, ठीक है। Therefore the present rate of degradation of land must be checked. तो इस तरह से अगर present rate of, rate of degradation देखते हैं लैंड का, ठीक है, इसको हमें कंट्रोल भी ला, कंट्रोल में लाना है, ठीक है, चेक्ड हो गया यहाँ पे कंट्रोल में लाना।
Afforestation, land reclamation, regulated use of chemical pesticides and fertilizers और and checks on overgrazing are some of the common methods used to conserve land resources. Afforestation की अगर बात करते हैं, एफॉरेस्टेशन किससे कहते हैं? प्लांट ज़्यादा लगाना, ठीक है। लैंड रिक्लेमेशन, लैंड रिक्लेमेशन कहते हैं किससे कि अगर लैंड ख़राब हो गई है कहीं पे, ठीक है, उसको अपनी कंडीशन में वापस लाना। रेगुलेटेड यूज़ ऑफ केमिकल्स, ठीक है, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइज फर्टिलाइज़र जो है हमारे पास, ठीक है, ये हमें कम करने। And check on over grazing, और किस पे हमें चेक करना है? ओवर ग्रेजिंग पे। ओवर ग्रेजिंग किससे कहते हैं? जब हम हमारे पशुपालन वगैरह होते हैं ना, मवेशी वगैरह होते हैं, ठीक है, तो वो क्या काम करते हैं, ओवर ग्रेज कर लेते हैं, ठीक है, घास को जड़ों से निकाल देते हैं, तो उससे क्या होता है, लैंड डिग्रेडेशन होता है या कि Soil इरोजन होता है, हम ये बात कहेंगे। तो ये कुछ हमारे पास कॉमन मेथड्स हैं, ठीक है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, लैंड को कंजर्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा है वेदरिंग, ठीक है, ग्लॉसरी में वेदरिंग किससे कहते हैं? The breaking up and decaying of exposed rocks by temperature change, frost action, plants, animals and human activities. Weathering कहते हैं किससे? जब एक डिकेड रॉक जो होता है, ठीक है, एक्सपोज्ड रॉक जो होता है वो ब्रेक हो जाता है किसकी वजह से, और डिके हो जाता है। एक रॉक है यूँ मान लो जो एक्सपोज हो जाता है, ठीक है, फिर ब्रेक होता है और फिर डिके हो जाता है, मिट्टी बन जाता है, ठीक है। किसके ज़रिए से? टेम्परेचर के ज़रिए से, जब टेम्परेचर चेंज होता है, फ्रॉस्ट के ज़रिए से, यानी कि कोहरा वगैरह लगने के ज़रिए से, ज़्यादा सर्दी की माइनस टेम्परेचर की वजह से, ठीक है, उसके एक्शन की वजह से। प्लांट्स जब नहीं होते उस पर, ठीक है, प्लांट्स भी यूँ काम करते हैं कि दरारें डाल देते हैं किसमें, बड़े बड़े पहाड़ों में, ठीक है, एनिमल्स की वजह से, ठीक है, एनिमल्स जब इससे घास चर लेते हैं तो होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है इसके ऊपर जो घास होता है वो होल्ड करके रखता है किसको, रॉक्स को, तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। या कि ह्यूमन एक्टिविटीज़, जैसे ह्यूमन एक्टिविटीज़ आपको मैं बता देता हूँ, माइनिंग वगैरह हम इसमें करते हैं, ठीक है, रॉक्स में करते हैं, तो उससे क्या होता है, वेदरिंग हो जाती है, ठीक है। अब Soil किससे कहते हैं? The thin layer of grainy substances growing covering the surface of the earth is called soil. अब थिन लेयर जो है ग्रेनी सब्सटेंस का, ठीक है, ग्रेनी सब्सटेंसेस हम कहेंगे छोटे छोटे ज़र्रों से बनी हुई चीज़ें जो होती हैं इससे, ठीक है, तो ये कवर करते हैं किसको, अर्थ के टॉप मोस्ट लेयर को, ठीक है, इससे Soil हम कहेंगे, मिट्टी, Soil कहते हैं मिट्टी से। It is closely linked to land. अब जो Soil होती है ये क्लोजली लिंक्ड किससे होती है, लैंड से, ज़मीन से, ठीक है, मिट्टी ज़मीन से लिंक्ड होती है। Land forms determine the type of soil. अब लैंड फॉर्म जो होते हैं वो डिटरमाइन करते हैं कि वहाँ की Soil कैसी होगी, ठीक है।
Soil is made up of organic matters, minerals and weathered rocks found on the earth. अब Soil जो होती है वो किसकी बनी होती है? ऑर्गेनिक मैटर की बनी होती है, मिनरल्स की बनी हुई होती है, वेदर्ड रॉक टूटे हुए पत्थरों की बनी हुई होती है, ठीक है, जो कि हमें ज़मीन पर मिलते हैं। This happens through the process of weathering. ये सारी चीज़ें किस तरह से होती है? वेदरिंग की प्रोसेस से, ठीक है। जैसे आपको मैंने कहा weathering is the break down of the rocks into fine particles, ठीक है। The right mix of minerals and organic matters take the soil fertile, make the soil fertile, sorry. अब जो राइट मिक्स होता है मिनरल का ना, अब इस मिक्स से क्या होता है, या कि ऑर्गेनिक मैटर्स का, इन चीज़ों से क्या होता है, जो Soil होती है ये ज़्यादा फर्टाइल हो जाती है, ज़्यादा ज़रख़ेज़ हो जाती है। अब हम लैंडस्लाइड्स के बारे में पढ़ते हैं। Landslides are simply defined as the mass movement of rocks, debris on or earth down on a slope. Landslide जो होते हैं इनको डिफाइन करते हैं हम मास मूवमेंट, ठीक है, of rocks, mass movement of rocks या कि डिब्रीज, पत्थर के टीले नीचे गिर आते हैं, ठीक है, समझ में आ रही है तुम्हें बात, या कि मास मूवमेंट हो जाती है रॉक्स की, रॉक निकल आता है, ठीक है, कौन सी ओर में? डाउन स्लोप में, ठीक है। ये देखो ये डाउन स्लोप है, तो यहाँ से क्या हो गया है, नीचे की ओर लैंडस्लाइड आ चुका है। They often take place in conjunction with earthquakes, floods and volcanoes. ये किसकी वजह से ऑलमोस्ट होते हैं, ये किसके साथ जुड़े होते हैं? अर्थक्वेक हो तो ऐसे मसला हो सकता है, लैंडस्लाइड्स आ सकते हैं, फ्लड्स जब आते हैं तो उससे भी लैंडस्लाइड्स आ सकते हैं, या कि वॉल्केनोज जो होते हैं जब वो फटते हैं तो उस वक्त भी लैंडस्लाइड्स आ सकते हैं। A prolonged spell of rain can cause heavy, heavy landslides that can block the flow of river for quite some time. अगर लंबे समय के लिए बारिश हो जाती है तो उससे भी क्या होता है, लैंडस्लाइड्स आते हैं, ठीक है। तो जब ऐसा होता है तो ये ब्लॉक कर देता है, जब लैंडस्लाइड्स आएगा तो जो नदी होती है उस पर आके लैंडस्लाइड्स गिर जाता है, तो ब्लॉक लग जाता है रिवर को, ठीक है, कुछ वक्त के लिए। The information sorry the formation of river block can cause havoc to the settlements downstreams on its bursting. अब क्या है, जो लोग इस ब्लॉक के नीचे रहते हैं, ठीक है, नदी को क्या लग गया, ब्लॉक लग गया, फॉर एग्जांपल ये एक ड्रेन आ रही है, ठीक है, तो यहाँ से गिराते हैं पहाड़ तो इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर पानी आगे नहीं जा रहा है, ब्लॉक हो गया पानी, ठीक है। जब अचानक ये फटता है, ये ये जगह निकलती है, तो क्या होता है कि फ्लड आ जाता है, ठीक है। तो जो इसके नीचे वाले यहाँ रहने वाले लोग होते हैं, बस्तियाँ वगैरह होती हैं, जो प्रॉपर्टी वगैरह होती है, उस पर बहुत ही डैमेज पहुँचता है। In the hills terrain landslides have been a major and widely spread natural disaster that often strike life and property and occupy a position of major concern. अब अगर ऊंची ऊंची जगहों की बात करते हैं, ठीक है, टेरेन एरियाज़ की अगर बात हम करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, अ, ये बड़ा इशू रहता है, ठीक है, जिससे क्या होता है लैंडस्लाइड से लाइफ को स्ट्राइक होता है, ठीक है, बहुत सारी जानों को नुकसान पहुँचता है, प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचता है, ठीक है, और ये बहुत ही मेजर कंसर्न है हमारे लिए, ठीक है। एक केस स्टडी एक पढ़ते हैं लैंडस्लाइड की। A massive landslide hit Pangi village और near Reckong Peo in Kinnaur district of Himachal Pradesh and damaged a 200 meter stretch of old Hindustan Tibet road national highway 22। एक बड़ा लैंडस्लाइड आया पांगी विलेज में, वो कहाँ पर है पांगी विलेज? नियर रेकोंग पियो, ठीक है, ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। किन्नौर डिस्ट्रिक्ट किसका डिस्ट्रिक्ट है? हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि 200 मीटर जो होता है नेशनल हाईवे का वो कट जाता है, ठीक है, नेशनल हाईवे 22 का, ठीक है। This land was triggered by intense blasting at Pangi village. तो ये किस तरह से होता है, ये लैंडस्लाइड, ठीक है, ब्लास्टिंग से होता है पेंगी विलेज में। Due to the blasting this weak zone of slope collapsed and caused intense damage to the road. अब जब ऐसी ब्लास्टिंग हो गई, ठीक है, जो वीक जोन है तो उससे क्या हुआ, ब्लास्ट हुआ, तो उससे ज़मीन कोलैप्स हो गई, ठीक है, तो इससे क्या हुआ, डैमेज हुआ रोड को एंड नियर बाय विलेज, और करीब में जो भी गाँव थे ना उन पर बहुत ही असर पहुंचा, ठीक है, यानी बहुत नुकसान हुआ। The Pangi village was completely vacated to avoid any possible loss of life. तो पेंगी विलेज जो था उसको वैकेट किया गया, खाली किया गया ताकि ज़िंदगी लोगों की बच सके। अब है मिटिगेशन मैकेनिज्म, ठीक है, जो हमारा ये लैंडस्लाइड्स आ रहे हैं इसको हम किस तरह से कंट्रोल करेंगे, मिटिगेट करेंगे, ठीक है, इसके लिए हम कैसे रेडी रहेंगे इसको हैंडल करने के लिए। Advancement in scientific techno-, techniques has empowered us to understand what factors cause landslides and how to manage them. ज़्यादा जो तरक्की हो गई साइंटिफिक टेक्निक्स में, ठीक है, इसने इम्प्रूव कर दिया, ठीक है, हमें अंडरस्टैंड करवा दिया कि कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे क्या होता है लैंडस्लाइड्स आते हैं एंड how to manage them, और किस तरह से इन लैंडस्लाइड्स को रोका जाए। Some broad mitigation techniques of landslides are as follows. कोई बड़े-बड़े क्या है मिटिगेशन टेक्निक्स हैं, ठीक है, लैंडस्लाइड्स के। Hazard mapping to locate areas prone to landslides, hence such areas can be avoided for building settlements, ठीक है। एक मैप किया गया, उसमें देखा गया कि लोकेट किया गया कि हजार्ड्स कहाँ पर आते हैं, ठीक है, कौन सी जगह प्रोन टू लैंडस्लाइड्स हैं जहाँ पर अक्सर लैंडस्लाइड्स आती हैं। तो कहा गया कि ऐसी जगहों पर आप सेटलमेंट ना करें, ठीक है, बिल्डिंग्स ना बनाएं।
Construction of retention wall walls to stop land from clipping. तो देखो यह है रिटेंशन वॉल, ये वाला वॉल है, ठीक है। तो इस तरह के वॉल बनाए जाते हैं ताकि जो लैंडस्लाइड है वो आने से बच सके, निकलने से बच सके, ठीक है। जैसे आप देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी रोड्स होती हैं जिनको साइड में कंस्ट्रक्शन ऑफ बंड्स होता है। वो क्यों होता है कि लैंडस्लाइड्स आके रोड को डैमेज ना करे, ठीक है। Increase in the vegetation cover to arrest landslide, ठीक है। एफॉरेस्टेशन किया जाता है, यानी प्लांट्स को ज़्यादा पेड़ पौधों को लगाया जाता है ताकि क्या हो, लैंडस्लाइड जो हो वो रुक जाए, ठीक है। वो किस तरह से, क्योंकि जो ट्रीज़ होते हैं इनकी जो रूट्स होती हैं उनमें होल्डिंग कैपेसिटी होती है, वो लैंड को होल्ड करके रखते हैं, तो इस तरह से लैंडस्लाइड्स रुक सकते हैं। The surface drainage control workers to control the movement of landslide along with rain water and spring flows. तो सरफेस ड्रेनेज कंट्रोल, ठीक है, वर्कर्स होते हैं, ठीक है। ज़मीन के सतह के ऊपर काम किए जाते हैं ड्रेनेज कंट्रोल करने के लिए, जो पानी इधर उधर जाता है, ठीक है, नदियों नालियों में से जब बारिश वगैरह होती है, तो इससे भी क्या होता है, ऐसे कंट्रोलर्स बनाए जाते हैं कि जिससे लैंडस्लाइड से बच सके, ठीक है। Do you know it takes hundreds of years to make just one centimetre of soil. एक सेंटीमीटर Soil बनने के लिए सैकड़ों साल लग जाते हैं, हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, ये बात याद रखना, ठीक है। तो हम इसको डैमेज करते हैं, ये हमारे लिए बहुत ही क्या है, गलत बात है। फैक्टर्स ऑफ Soil फॉर्मेशन, अब Soil किस तरह से बनती है। The major factor of Soil formation are the nature of parent rock and the climatic factors. अब कोई बड़ा फैक्टर है अगर Soil फॉर्मेशन का, वो क्या है कि जो रॉक है वो किस तरह का है, ठीक है, और क्लाइमेटिक फैक्टर्स वहाँ के कैसे हैं। रॉक आपको मैं दिखाता हूँ, पेरेंट रॉक कौन सा हुआ, ये वाला हुआ पेरेंट रॉक, ठीक है। Other factors are the topography, role of organic matters, materials and time taken for the consumption of Soil formation. अब जो बाकी फैक्टर्स ऑफ Soil फॉर्मेशन है उसमें क्या आता है, टोपोग्राफी, ठीक है, रोल ऑफ ऑर्गेनिक मटेरियल, उसके ऑर्गेनिक मटेरियल कैसा है, ठीक है, और ज़मीन वहाँ बनने में, Soil वहाँ बनने में कितना टाइम कंज्यूम होता है, ठीक है, टाइम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। All this differ from place to place, हर जगह पर ये डिफर, डिफर करते हैं। ये हमारे पास Soil बनती है, ठीक है, ये किस किस से बनती है, पेरेंट रॉक की बात की जाए तो उसमें कलर डिटरमाइन होता है, ठीक है, वो किस तरह का है, उसका टेक्सचर किस तरह का है, वो मोटे पत्थरों की ज़मीन मिट्टी है, ठीक है, उसमें पत्थर हैं या कि वो भुरभुरी मिट्टी है, चिकनी मिट्टी है, किस तरह का पत्थर है, उस तरह की मिट्टी बनेगी, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज में कौन है, ठीक है, मिनरल्स इसके क्या हैं, कंटेंट इसमें क्या है, परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी किससे कहते हैं, यानी इसमें पानी अंदर जा सकता है या नहीं जा सकता है, ठीक है। और वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, कैसे टेम्परेचर है, ठीक है। Rainfall influences the rate of weathering and humus formation. अब रेनफॉल जो है वो रेट ऑफ वेदरिंग, ठीक है, पत्थरों को टूटने में क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है, ठीक। और ह्यूमस फॉर्मेशन वहाँ का कैसा है, नमी कैसी है वहाँ पर, ठीक है। अब रिलीफ की बात की जाए, ये ज़मीन आल्टीट्यूड पे है, इसका स्लोप कैसा है, एक्यूमुलेशन ऑफ Soil कैसी है। एक्यूमुलेशन ऑफ Soil किससे कहते हैं, इधर उधर से ज़मीन आ जाती है फिर एक जगह पर ढेर हो जाती है, ठीक है, मिट्टी आ जाती है फिर एक जगह पर ढेर हो जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ अगर इधर उधर से मिट्टी आएगी तो यहाँ पर ढेर बन जाएगा, ठीक है, इससे कहेंगे हम accumulation of Soil। Flora fauna and micro organisms, वहाँ पर कैसे फ्लोरा है, कैसे, कैसे फौना है, ठीक है, जानवर, जानवर या के पेड़ पौधे वगैरह, ठीक है, या के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ये सारे किसको इफेक्ट करते हैं, ह्यूमस फॉर्मेशन को, ठीक है, affect the rate of humus formation. Time determine the thick of the Soil profile, ठीक है, कितने वक्त में जो Soil है ये कितनी मोटी हो जाती है। Degradation of Soil and conservation measures, Soil degradation किससे कहते हैं और इसको हम कंजर्व किस तरह से कर सकते हैं, ठीक है, डिग्रीग्रेड होने से कैसे बचा सकते हैं, यानी कि हमारी Soil जो है वो ख़राब हो रही है, ठीक है, तो उसको हम किस तरह से ख़राब होने से बचा सकते हैं, उसके लिए कौन से स्टेप्स इस्तेमाल कह-, कर सकते हैं, उन स्टेप्स को हम कहेंगे conservation measures. Soil erosion and depletion are major threats to Soil as a resource. Soil erosion और डिप्लीशन जो है ये बड़े थ्रेट्स हैं किसके लिए, Soil के लिए। अगर हम रिसोर्स की बात यहाँ पर करते हैं, Soil हमारे लिए रिसोर्स है। Both human and natural factors can lead to degradation of Soil. Human भी इसमें, अ, Soil को ख़राब करने में ह्यूमन्स का हाथ भी है और नेचुरल फैक्टर्स का भी थोड़ा इशू है, ठीक है। Factors which lead to Soil degradation और deforestation, overgrazing, over use of, use of chemical fertilizers और pesticides, rain wash, landslides and floods. तो जो फैक्टर्स हैं इसके पीछे, जैसे कि डिग्रेडेशन ऑफ डिफॉरेस्टेशन, ठीक है, सॉरी, डिग्रेडेशन ऑफ Soil के पीछे किसका है, डिफॉरेस्टेशन हम करते हैं, उससे प्रॉब्लम हो जाती है Soil को, ठीक है। ओवर ग्रेजिंग हम करते हैं, घास चराई ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, घास को ज़्यादा खाते हैं, अ, एनिमल्स, तो उससे प्रॉब्लम हो जाती है। Over use of chemical fertilizers, हम ज़्यादा खादें इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारी जो Soil है इसकी जो अपनी, अ, कैपेसिटी होती है या क्या हम कहेंगे अपना वैल्यू जो होता है वो ख़राब हो जाता है इसका, ठीक है।
पेस्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स हम इस्तेमाल करते हैं, या कि रेन वॉश हो जाता है, ठीक है, बारिश आती है और ऊपर वाली जो सतह होती है Soil की, फर्टाइल Soil जो होती है उसको बहा के ले जाती है। लैंडस्लाइड्स की अगर बात करते हैं या कि फ्लड्स की बात करते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये Soil को डिग्रेड करती हैं। Some methods of Soil conservation are listed below. कुछ मेथड हैं जिनसे हम Soil को कंजर्व कर सकते हैं, यानी कि Soil को हम ख़राब होने से बचा सकते हैं। पहला हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है mulching. The bare ground between plants is covered with a layer of organic matters like straw. It helps to retain soil moisture. अब जो नंगा ग्राउंड होता है ऊपर से, ठीक है, इसके ऊपर ऑर्गेनिक मैटर होता है जैसे कि स्ट्रॉ वगैरह, ठीक है, तो ये क्या करता है, रिटेन करता है Soil मॉइस्चर को, ठीक है। अगर कहीं पर, अ, मान लेते हैं कि ट्रीज नहीं है, ठीक है, तो आपको वहाँ काम करना चाहिए, कुछ स्ट्रॉ वगैरह छोड़ देना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होता है, रेन वॉश नहीं होता है, ठीक। Soil का जो अपर वाला लेयर होता है वो बच जाता है वॉश होने से। अगर वॉश होगा भी तो स्ट्रॉ ही वॉश होगा, ठीक। काउंटर बैरियर्स, ठीक है, काउंटर बैरियर हमें बनाने होते हैं, ठीक है। Stones, grass, soil are used to build barrier along contours, ठीक है। ये देखो यहाँ पर इस्तेमाल किए जाते हैं क्या, बैरियर्स इस्तेमाल किए जाते हैं जो कि पत्थरों के बने होते हैं या कि उसमें, उसमें ग्रास भी होता है, Soil भी होती है, ठीक है। Trenches are made in front of the barriers to collect water. और ट्रेंचेस बनाए गए हैं, देखो यहाँ पर ट्रेंच बनाया गया है, ठीक है, किस लिए कि पानी जो इधर से इधर उधर से आएगा, इधर से पानी आएगा, इधर से पानी आएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, पानी आके इसमें जाएगा, ठीक है, ज़मीन को बहा के नहीं ले जाएगा। Rock dam, rocks are piled up to slow down the flow of water. Rock जो होते हैं उनको पाइल अप किया जाता है। पाइल अप किसे कहते हैं, ढेर बनाने से, ठीक है, ऐसे ऐसे ऊपर नीचे करके रखा जाता है, ठीक है, इस, इस तरीके से, to slow down the flow of water. इससे क्या हो जाता है, जब पानी यहाँ से आएगा, अपोजिट साइड से आएगा, तो पानी इससे टकराने के साथ जो पानी की स्पीड होगी ये बहुत कम हो जाती है। This prevent gullies and further soil losses. तो इससे क्या हो जाता है, गलीज नहीं बनती हैं। अगर ये पत्थर नहीं होते तो ऐसी गलीज बन जाती है, ठीक है, इस तरह की गलीज बन जाती है, ठीक, इस तरह की गलीज बन जाती है और यहाँ से फिर पानी, इस, इस जगह से फिर पानी बीच में से पानी निकलता है। तो अब अगर यहाँ पर अगर हम स्टोन्स रख देते हैं इधर, ठीक है, ये पानी जो है ये फैल जाता है, तो इस तरह से बच जाते हैं गलीज बनने से, या कि फर्दर Soil लॉस जो होते हैं उससे बच जाते हैं। Terrace farming, broad flat steps और terraces are made on the steep slopes so that flat, uh, surfaces are available to grow crops. They reduce surface runoff and soil erosion.
अब देखो यहाँ पे इस जगह पर देखो ट्रेस फार्मिंग इससे कहते हैं। ब्रॉड फ्लैट स्टेप्स होते हैं या कि ट्रेसेस बनाए जाते हैं, ठीक है, स्टीप स्लोप्स पे। स्टीप स्लोप्स किससे कहते हैं? ये जो ऊपर से नीचे की ओर आ रही है ना ज़मीन, इससे कहते हैं स्टीप स्लोप्स, ठीक है। इससे क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा ट्रेस बनाने से। ये जो ये बनाए हैं ना, ये ट्रेस हैं सारे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा रन ऑफ, ठीक है, यानी पानी आएगा तो एकदम बह, बह के नहीं चला जाएगा और अपने साथ ज़मीन को नहीं बहा स-, बहा सकेगा। पहले इन ट्रेसों में इसको घूमना पड़ेगा, ठीक है, और Soil इरोजन इस तरह से बच सकता है। इंटरक्रॉपिंग, इंटरक्रॉपिंग आप किससे कहते हैं? Different crops are grown in alternate rows and are sown at different times to protect the soil from rain wash. तो मुख्तलिफ किस्म के जो क्रॉप्स होते हैं अल्टरनेटिवली वो ग्रो करने चाहिए। फॉर एग्जांपल ये हमारे फील्ड है, ठीक है, ये हमारे फील्ड है, तो एक साल इसमें एक फसल होनी चाहिए, इसमें एक, इसमें एक, ठीक, इन चारों में अलग अलग फसल होनी चाहिए। तो अगले साल जो नेक्स्ट सीजन हमारा आएगा तो उसमें क्या होना चाहिए, फिर दोबारा से इनको अल्टरनेट, इसको इस जो ये वाली है इसको यहाँ पर ले जाओ, जो ये वाली इसको यहाँ पर ले जाओ, जो ये वाली इसको यहाँ पर ले जाओ, ठीक है। इनको अल्टरनेटिवली क्या किया करो, चेंज किया करो, ठीक है। इससे क्या होगा, फ्लो डाउन जो होता है, सॉरी, जो, रेन की जो फर्टिलिटी होती है, ये तो एक तो ये कामयाब रहती है, ठीक है, और जो Soil होती है ये रेन वॉश होने से बच जाती है, ठीक है। अब है कंटूर प्लोइंग, ठीक है, ploughing parallel to the contour of a hill slopes to form a natural barrier to water to flow down the slopes, ठीक है। अब क्या है, जब आप हल चलाते हो उसको कहते हैं एक किस्म का यूँ यूँ हल को चलाना, ठीक है। इससे क्या हो जाता है, इस तरीके से हल जब चलाओगे आप तो ये जो बेल्ट्स होते हैं ना, जो ये वाले बेल्ट्स होते हैं ना, ये कट नहीं होते, इनके दरमियान में पानी रहेगा लेकिन इनको बहा नहीं सकेगा, ठीक है, बैरियर्स को नहीं बहा सकता। अब अगर आप इस तरह से, इस तरीके से आप अगर हल चलाओगे इस तरह से, तो नीचे की ओर जो जब जाओगे तो ये पानी यहाँ से आएगा, ज़मीन को सारी को बहा के ले जाएगा, ठीक। अब इसके बाद है shelter belts. In the coastal and dry regions rows of trees are planted to check the wind movement of movement to protect soil cover. अगर कोस्टल एरियाज की बात करते हैं या ड्राई रीजन्स की हम बात करते हैं, ठीक है, ट्रीज जो होते हैं वो रो में लगाने चाहिए, इस तरह से लगाने चाहिए, ठीक है। रो कहते हैं इस तरह से, ठीक है, एक ही लाइन में, यूँ मान लो तुम, ठीक है। इससे क्या होता है, जब विंड आती है तो वो Soil को प्रोटेक्ट कर देते हैं, ठीक है। विंड के साथ Soil वहाँ से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र नहीं हो सकती, वो बच जाती है, ठीक।
अब इसके बाद है बाद है हमारे पास वाटर, ठीक है, बहुत ही important resource without which life is impossible, ठीक है। Water is a vital renewable natural resource. Vital जो वाटर है वाइटल रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है, ठीक है, ये रिन्यू होता है, यूँ मान लो तुम। Three fourths of the earth surface is covered with water. अगर ज़मीन के चार हिस्से करते हैं ना तो तीन हिस्से इसमें क्या है, तीन हिस्से पानी और एक ही हिस्सा इसमें क्या है, खुश्की है, यानी thirty percent of the land is dry only. या कि हम कहेंगे यहाँ सिर्फ कितनी है, तीस परसेंट ज़मीन जो है वो खुश्की हमारे पास अवेलेबल है। तो जो सेवेंटी परसेंट है वो क्या है, पानी की शक्ल में हमारे पास, ठीक है, उसके ऊपर पानी है। It is therefore appropriately called the water planet. That is why इसी रीजन की वजह से, इसी वजह से, ठीक है, इसी रीजन से जो हमारा प्लेनेट है ना, अर्थ प्लेनेट, इसको कहते हैं वाटर प्लेनेट, ठीक। It was in the primitive oceans that life began almost 3.5 billion years back. तो ये कहा जाता है, ठीक है, प्रिमिटिव ओशन जो थे उनमें क्या हुई, life 3.5 years billion years back life exist हुई है, ठीक है। Even today the ocean cover two third of the earth surface and support a rich variety of plants and animals life. अगर आज भी हम देखते हैं जो ओशनज हैं आज भी two third of the earth surface ये कवर करते हैं और सपोर्ट करते हैं बहुत किस्म के प्लांट्स को और एनिमल्स लाइफ्स को। The ocean water is however saline and not fit for human consumption. अब जो ओशन का वाटर होता है, दरिया का पानी होता है, वो साल्टी होता है, ठीक है, वो नमकीला होता है, वो ह्यूमन कंजप्शन के लिए सही नहीं होता है, इंसान उसको पी नहीं सकता है क्योंकि वो गाढ़ा होता है। Fresh water accounts for only about 2.7%। अगर फ्रेश बात पानी की बात करते हैं तो वो कितने हैं हमारे पास 2.7% अवेलेबल है। Nearly 70% of this occurs as ice sheets and glaciers in the Antarctica, Antarctica, Greenland, mountain regions, ठीक है। अब जो हमारे पास 2.7% पानी है, याद रखना इस बात को, इसमें भी 70% जो है वो किसकी शक्ल में है, आइस की शक्ल में है, कोरे की शक्ल में है, ग्लेशियर्स की शक्ल में है, ठीक है, जो कहाँ पर है, एंटार्क्टिका में या ग्रीनलैंड की बात करें या कि माउंटेनियस रीजन्स की बात करें। Due to their location they are inaccessible, ठीक है, इनएक्सेसिबल, सॉरी, इनकी लोकेशन की वजह से यह हमसे बहुत दूर हैं तो ये इनएक्सेसिबल है, यानी इन, इन तक हम नहीं पहुंच पाते हैं, ना इन माउंटेन्स तक, ना एंटार्क्टिका जा सकते हैं, ना ग्रीनलैंड, ठीक है, ये बहुत दूर की जगह है, यहाँ पर हम इस तरह से नहीं जा सकते, ठीक है। कोहरे को हम थोड़ा ही खाएंगे या कि बर्फ़ होगी उसको थोड़ा ही खाएंगे, ठीक है, पी, पानी पीने की जगह पे, ठीक है। अगर आपको प्यास लगी है तो आपको पानी की ज़रूरत है, आप कोहरा जाके यहाँ से एंटार्क्टिका जाके पानी तो बर्फ़ वगैरह तो नहीं खाएंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता।
Only one percent of the fresh water is available, सिर्फ एक परसेंट पानी जो है फ्रेश वाटर, पीने के काबिल जो पानी है वो अवेलेबल है हमारे पास, and fit for human use. ये फिट है किसके लिए? ह्यूमन यूज़ के लिए। It is found as ground water, as surface water in rivers and lakes and as fresh vapour in the atmosphere. अब जो ये एक परसेंट वाटर हमारे पास बचता है ये किसकी शक्ल में है? ग्राउंड वाटर की शक्ल में, ज़मीन के नीचे, ठीक है। फिर हम वेल्स बनाते हैं, ट्यूब वेल्स बनाते हैं और वहाँ से निकालते हैं। सरफेस वाटर, ठीक है, सतह पे भी है, रिवर्स की शक्ल में, ठीक है, लेक्स की शक्ल में, और वाटर वेपर की शक्ल में है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। Fresh water is therefore the most precious substance on earth. अगर फ्रेश वाटर की बात करते हैं तो बहुत ही प्रीशियस सबस्टेंस, ठीक है, अनमोल सबस्टेंस है हमारी ज़मीन पे। Water can neither be added nor subtracted from the earth. Water को ना ही ऐड किया जाता है और ना ही सब्ट्रैक्ट किया जाता है ज़मीन से। Its total volume remains constant. अब इसका जो टोटल वॉल्यूम होता है ये कांस्टेंट रहता है। Its abundance only seems to vary because it is in it is in constant motion, cycling through the oceans, the air, land and back again through process of evaporation, precipitation and runoff. अब जो इसका वॉल्यूम है ये हमें कांस्टेंट लगता है, हमें लगता है कि पानी जो है ये अबंडेंस में है, ठीक है, क्योंकि इसका मोशन कंटिन्यूअस है, ठीक है, किसके ज़रिए से? साइकिलिंग थ्रू ओशंस, ओशन से साइकिल होता है, ठीक है, एयर से आता है पानी, वो किस तरह से आता है उसको वाटर साइकिल कहते हैं, जो एक तरीके है किसका है, ठीक है। लैंड से हमें मिलता है, बैक अगेन वहीं जाता है ओशंस में, ठीक है। तो ये सारे प्रोसेस में क्या होता है, ओवापरेशन होता है, प्रेसिपिटेशन होता है और रन ऑफ होता है। एवापोरेशन किससे कहते हैं, ठीक है, पानी इस तरह से ऊपर जाता है किसी बादलों की शक्ल में, ठीक है, वेपर की शक्ल में, फिर वहाँ से बरसता है, ठीक है, बरसने को कहते हैं प्रेसिपिटेशन, ठीक है, इस तरह से फिर बरसता है, ठीक है, फिर यही रन ऑफ होता है, फिर यही चला जाता है किसमें, रिवर्स में, और यहाँ से फिर एवापोरेशन स्टार्ट होता है हीट हीट की वजह से, तो फिर से ये बादल बन जाते हैं, ये बादल फिर से बरसते हैं रेन की शक्ल में या कि प्रेसिपिटेशन की शक्ल में, ठीक है, ये फिर से यहाँ ज़मीन पर बरसता है और यही फिर से रन होता है यहाँ पर रिवर्स में, ठीक है। तो इससे कहते हैं वाटर साइकिल, ठीक है। This is you already know is refer to as water cycle. तो आप जानते हैं इससे क्या कहते हैं, वाटर साइकिल कहते हैं। Humans use huge amount of water not only for drinking and washing but also in the process of production. जो ह्यूमन है, इंसान जो है, ये काफ़ी मिकदार में पानी इस्तेमाल सिर्फ ड्रिंकिंग के लिए, पीने के लिए नहीं करते या कि वॉशिंग के लिए नहीं करते, लेकिन ये प्रोडक्शन के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। Water for agriculture industries Generating electricity through reservoirs of dams और द अदर यूजेजेस। वाटर किसके लिए? एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्री के लिए, जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी के लिए, ठीक है। या कि ये किस तरह से होता है? थ्रू रिजर्वायर ऑफ डैम्स, ये चीज़ हम डैम्स बनाने से करते हैं, ठीक है। या कि अदर यूजेज हमारे हैं वो हम आ, क्या करते हैं, मुकम्मल करते हैं, ठीक है, अपने यूजेस को वाटर से सेटिस्फाई करते हैं। Increasing population, rising demand for food and cash crop, increasing urbanization and rising standard of living are the major factors leading to shortage shortages in supply of fresh water, either due to drying up of water resources or water pollution. अब जो पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है या कि राइजिंग डिमांड ऑफ फूड हो रही है, ठीक है, जैसे कि कैश क्रॉप है, या कि इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन जो हो रही है उसमें क्या होता है, राइजिंग स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है, ठीक है। ये बड़े फैक्टर्स हैं जिससे हमें क्या लगता है कि जो हमारा पीने का पानी है, फ्रेश वाटर, इसकी शॉर्टेज हो रही है, इसमें कमी हमें महसूस हो रही है, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, या कि इससे क्या हो रहा है, जो सप्लाई है फ्रेश वाटर की वो क्या हो रही है, ड्राई हो रही है, ठीक है। जहाँ से हमें पानी मिल रहा था वहाँ से पानी हमें नहीं मिल रहा है, ठीक है। या कि वाटर पोल्यूशन हो जाती है जिससे कोई ना कोई प्रॉब्लम हमें हमारे पास हो सकती है। वो पानी जो पीने के काबिल होता है अगर उसमें पोल्यूशन हो जाए तो आपको, आप ये मान लो कि फिर उससे हम पियेंगे नहीं, तो फ्रेश वाटर जो है उसकी हमारे पास डिफिशियंसी हो जाएगी, स्कार्सिटी हो जाएगी। अब है प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी, ठीक है। कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं हमें वाटर अवेलेबल करने में, ठीक है, या कि हमारे पास वाटर अवेलेबल क्यों नहीं रहता है, कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी इसके पीछे। There is scarcity of water in many regions of the world. अगर हम देखते हैं स्कार्सिटी है पानी की दुनिया के बहुत सारे कोनों में, ठीक है। स्कार्सिटी किससे कहते हैं? कमी से। Most of Africa, West Asia, South Asia, parts of western USA, north west Mexico, parts of South America and entire Australia are facing shortage in fresh water supply. ये जो कंट्रीज़ के और कंटिनेंट्स के मैंने आपसे नाम लिए, ठीक है, ये सारे जो कंट्रीज़ या कंटिनेंट्स हैं इनमें क्या होता है, शॉर्टेज हो रही है फेस फ्रेश वाटर की, ठीक है, पीने का पानी अवेलेबल नहीं है। Countries located in climatic zones must susceptible to droughts face great problems of water scarcity. अब जो जोन्स, ठीक है, किसमें है, वो कंट्रीज जो लोकेट करती हैं क्लाइमेटिक जोन्स में, उनको ड्राउट्स का सामना करना पड़ता है और वाटर स्कार्सिटी का सामना करना पड़ता है। देखिए मैं यहाँ पर एक लैंड एक बनाता हूँ, यूँ मान लो पैशन रखें थोड़ा, ये मैंने लैंड एक बना देता हूँ यहाँ पे, सॉरी ये मैंने लैंड एक बना दी, ठीक है। अब इसके जोन्स होते हैं, ठीक है, इसे कहते हैं, आपको पता है इक्वेटर कहते हैं, ठीक है। फिर ये होता है हमारा ट्रॉपिक जोन, फिर इसके पीछे जो ये हो गया हमारा ट्रॉपिकल जोन, ठीक है। इसमें पानी की ज़्यादा शॉर्टेज महसूस होती है क्योंकि यहाँ यहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है। फिर इसके बाद होता है सब ट्रॉपिकल्स, ठीक है।
यहाँ पर होता है टोरिड जोन, ठीक है, यहाँ पर ग्लेशियर्स होते हैं मोस्टली यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर होता है नॉर्मल सा क्लाइमेट और यहाँ पर ज़्यादा तेज़ क्लाइमेट होता है, ठीक है, सिमिलर ऐसा नॉर्दर्न साइड में भी होता है। Thus, water shortage may be consequence of variation in the seasonal or annual precipitation or scarcity is caused by over exploitation and contamination of water resources. तो इस तरह से हम कह सकते हैं जो वाटर की शॉर्टेज होती है इसके कॉन्सिक्वेंस क्या होते हैं, इससे क्या होता है, इसके पीछे क्या होता है, वेरिएशन होती है सीजन्स में या एनुअल प्रेसिपिटेशन होती है, साल में कितनी बारिश वगैरह पड़नी चाहिए थी, पानी, अ, गिरना चाहिए था, वो होता नहीं है। उससे क्या होता है कि स्कार्सिटी हो जाती है किसकी, पानी की, ठीक है। तो मोस्टली इसके पीछे ओवर एक्सप्लॉयटेशन या कंटेमिनेशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज, हम पानी को बड़ी बेरहमी से इस्तेमाल करते हैं, एक्सप्लॉयट करते हैं, ठीक है, या कि हम पानी को गंदा कर देते हैं, कंटेमिनेट कर देते हैं पीने के पानी को। कंजर्वेशन ऑफ वाटर रिसोर्स, अब हमने पानी की इतनी खराबी मचाई बेचारे की, ठीक है, यानी कि अपनी ज़िंदगी को तबाह किया, पानी को तबाह करना हो गया अपनी ज़िंदगी को तबाह करने के बराबर, ठीक है, अपनी ज़िंदगी के साथ खेलना यूँ मान लो तुम। अब हमें इस पानी को कंजर्व भी करना है, ठीक है। अब पानी जो ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स आप जानते हो, ठीक है, इसको किस तरह से कंजर्व किया जाएगा, इस तो इसको किस तरह से बचाया जाएगा। According to clean and adequate water, sorry sorry sorry, conservation of water resources, जो हमारे पास वाटर रिसोर्स हैं, ठीक है, हमारे पास पानी जो एज ए रिसोर्स है, ठीक है, जिससे हम इस्तेमाल करते हैं बहुत सारी अपनी, अ, अ, ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, बहुत सारी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए, उसको किस तरह से कंजर्व किया जाए, ठीक है, उसको किस तरह से बचाया जा सके, ठीक है। Access to clean and adequate water resource, water source is a major problem facing the world today. अगर आजकल हम देखते हैं तो सबसे बड़ी, या कि हम कहेंगे बहुत एक बड़ी प्रॉब्लम अगर कोई है तो वो ये है कि क्लीन वाटर के, अ, हमारे पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है, बड़ा मुश्किल होता है ये वाटर अवेलेबल करने में। Steps have been taken to conserve this dwindling resource. बहुत सारे अकदाम, ठीक है, स्टेप्स उठाए गए हैं ताकि जो ये हमें स्कार्सिटी ऑफ वाटर ऑब्जर्व हो रही है इसको ड्विंडल किया जाए, ठीक है, इसको हैंडल किया जाए, यूँ मान लो तुम किसी तरह से इसको पूरा किया जाए। Even though water is renewable resource, it is overuse and pollution makes it unfit for use. हालांकि अगर हम देखते हैं वाटर जो है ये तो है रिन्यूएबल रिसोर्स। रिन्यूएबल रिसोर्स कौन से होते हैं, ठीक है, यहाँ मैं फिर से कह देता हूँ, मैंने चैप्टर में पढ़ाया भी है। आप renewable resources, non renewable resources, ये आप देख सकते हैं वहाँ पर। रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो होते हैं जो दोबारा से रिकवर हो जा सकते हैं, ठीक है।
तो ये क्या हो गया है, ये हमारे पास कम हो गया है, किस वजह से? या कि हम इसको ओवर यूज़ करते हैं या कोई इसको पोल्यूश कर पोल्यूशन में लाते हैं, ठीक है, इसको पोल्यूट करते हैं, ठीक। तो ये हमारे लिए अनफिट हो जाता है, हमारे इस्तेमाल के लिए अनफिट हो जाता है, ठीक। जब गंदा हो जाएगा पानी तो वो पीने के काबिल नहीं रहेगा, ठीक है। या क्या अगर आपके पास पानी है तो आपने उसको ज़ाया कर दिया, ओवर यूज़ कर दिया, ओवर यूज़ हो गया, इस्तेमाल से ज़्यादा इस्तेमाल करना, ठीक है, जितना आपको ज़रूरत है उससे ज़्यादा इस्तेमाल करना, उससे ओवर यूज़ कहते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, इसकी स्कार्सिटी हमें फील होती है, कमी महसूस होती है। Discharge of untreated और partially treated sewage, agricultural chemicals and industrial effluents in water bodies are major contaminants. हम डिस्चार्ज कर कर देते हैं, ठीक है, सेवेज पार्शियली अनट्रीटेड या कि टोटली अनट्रीटेड, ठीक है, किस में डिस्चार्ज कर देते हैं, वाटर बॉडीज़ में। एग्रीकल्चर में हम केमिकल डाल देते हैं, ठीक है, हम अपनी ज़राअत में वो केमिकल खाद वगैरह डाल देते हैं, या कि इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स होती हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं, उनमें से बहुत सारी गंद वगैरह निकलती है, ठीक है, तो वो हम किस में डाल देते हैं, वाटर में डाल देते हैं, तो उसको कंटेमिनेट कर देते हैं, ठीक है। They pollute water with nitrates, metals and pesticides. अब जब हम ऐसी चीज़ें डाल देते हैं वाटर में, ठीक है, वाटर कंटेमिनेशन कर देते हैं, तो इससे क्या होता है, नाइट्रेट्स जाते हैं पानी में, ठीक है, मेटल्स, पेस्टिसाइड्स, तो वाटर पोल्यूट हो जाता है। Most of these chemicals are non biodegradable and human reach human bodies through water. बहुत सारे केमिकल ऐसे होते हैं जो कि नॉन डिग्रेडेबल होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है, जो ख़त्म नहीं होते हैं, ठीक। और क्या होता है, reach human bodies through water. अब फिर इंसान की बॉडी में चले जाते हैं पानी के ज़रिए से, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो पानी में चली जाती हैं, ठीक है, जो नॉन बायोडिग्रेडेबल होती हैं, तो फिर वहाँ से पानी से क्या होता है, इंसान की बॉडी में चली जाती हैं। जब इंसान कंज्यूम करता है पानी को, ठीक है, ड्रिंक करता है, तो बॉडी में चली जाती हैं। Water pollution can be controlled by treating these effluents suitably before releasing them in water bodies. अब जो वाटर पोल्यूशन है ये किस तरह से कंट्रोल की जाए, can be control by treating these effluents. अब जो ये एफ्लुएंट्स हमारे पास है ना, इनको ट्रीट करके, ठीक है, इससे पहले कि ये बॉडी में, वाटर बॉडी में जाएं, इनको पहले कुछ ऐसा सिस्टम लगाना है जिससे कि पानी जो है वो प्यूरीफाई हो जाए, ऐसा सिस्टम हमारे पास लगाना है। Forest and other vegetation cover slow the surface run off and replenish underground water. Forest अगर हम देखते हैं या कि अदर वेजिटेशन, बाकी जैसा वेजिटेशन होता है, ठीक है, ग्रास होता है या कि बाकी पेड़ पौधे होते हैं, हर्ब शर्ब होते हैं वगैरह, ठीक है, ये बहुत मतलब क्या करते हैं, होल्ड करके रखते हैं लैंड को, ठीक है। इससे क्या होता है, जो सरफेस का रन ऑफ होता है, पानी जो ही गिरता है लैंड पे, तो ये क्या होता है, बहता है। लेकिन अगर ये चीज़ें हों तो इससे क्या हो जाता है, जो ये पानी का बहना होता है ये रुक जाता है।
एंड रिप्लेनिश अंडरग्राउंड वाटर, ठीक है, और अंडरग्राउंड वाटर क्या होता है, रिप्लेनिश होता है, ठीक है, इसी चीज़ से, इन्हीं पेड़ पौधों से, ठीक है। आपने सुना होगा कि जो पेड़ पौधे होते हैं ये अपनी जड़ों से पानी जज़ब करते हैं, ठीक है। तो पानी कहाँ जाता है, ज़मीन की ओर जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये स्टोर करके रखते हैं पानी। Water harvesting is another method to save surface run off. Water harvesting एक बहुत ही एक अच्छा मेथड है जिससे कि हम जो रन ऑफ वाटर होता है इसको क्या कर लेते हैं, रोक लेते हैं और सेव कर लेते हैं, ठीक है। यानी कि आप वाटर बॉडी बना दोगे, ठीक है, तो क्या होता है, जो इधर उधर से सरफेस से पानी आता है ये इस किस में चला जाता है, इस बॉडी में चला जाता है, वाटर बॉडी में चला जाता है, ठीक है। तो रन नहीं होते, इधर उधर नहीं फैल जाता है, ठीक है, ज़ाया नहीं होते। The canals used for irrigating fields should be properly lined to minimize losses by water seepage. अब कैनल्स जो इस्तेमाल करते हैं हम, ठीक है, ज़मीन को ये सिंचाई करने के लिए, ठीक है, ये क्या होने चाहिए, प्रॉपरली लाइनड होने चाहिए, ठीक है। इस तरह से लाइनड होने चाहिए कि ये कहीं से क्रैक ना हो, ठीक है, मिनिमाइज हो, लॉस जहाँ भी हो रहा हो वो मिनिमाइज हो, नुकसान पानी का नहीं होना चाहिए, ठीक। Sprinkling effectively irrigate the area by checking water losses through seepage and evaporation. तो क्या होता है, अगर आप इफेक्टिवली क्या करोगे, स्प्रिंकल करोगे किसी जगह को, इरिगेट करोगे तो वो बेहतर रहता है, ठीक है। In dry regions with high rates of evaporation, drip or trickle irrigation is very useful. वो रीजन जहाँ पर हाई रेट ऑफ एवापोरेशन होता है, ठीक है, ड्रिप और trickle irrigation is very useful. वहाँ पर ड्रिप का या कि ट्रिकल इरिगेशन का क्या होता है, बहुत ही अच्छा यूजफुल इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगर ड्रिप या कि ट्रिकल इरिगेशन किया जाए तो वो आपके लिए बहुत ही रहेगा, अच्छा रहेगा। The valuable water resource can therefore be conserved by adopting these means of irrigation. अब जो वैल्यूएबल वाटर रिसोर्स आपके पास है, ये किस तरह से कंजर्व होगा, ये चीज़ें, ये मेथड इस्तेमाल करने से। तो अब है rain water harvesting is the process of collecting rain water from roof tops and directing it to an appropriate location where it is stored for future use. Rain water harvesting अभी आपको मैंने यहाँ पढ़ाया था। रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होता है, ये आपकी मान लेते हैं ये आपकी रूफ एक है, ठीक है, छत एक है मकान की, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं। तो यहाँ से अगर पानी बादल बरसेंगे, ये बारिश बरसेगी, ठीक है, तो इसको आगे से एक ऐसा सिस्टम इंस्ट्रूमेंट एक लगाना है कि जिससे पानी जो है वो एक जगह पर जाए, यहाँ पर खड्डे खोदने या टैंक वगैरह खोदने, ठीक है, जो इससे पानी ऊपर से आता है तो ये नीचे गिरे, सीधा ही फिर स्टोर हो जाए इस स्टोरेज बॉडी में, ठीक है।
On an average one spell of rain for two hours is enough to save eight thousand litres of water. अगर आम लेवल पे हम देखते हैं तो एक वो होती है ना बारिश एक दफ़ा आती है, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे कि एक रूह में आती है बारिश, ठीक है, जब उसका एक सन्नाटा आता है बारिश का तो उससे क्या होता है, कम से कम आठ हज़ार लीटर जो होते हैं पानी के वो आप सेव कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, ठीक है। Natural vegetation and wildlife. Natural vegetation क्या है और वाइल्ड लाइफ क्या है, ये कितनी मुफीद है हमारे लिए, इस, इसकी, इसको कौन कौन से मतलब थ्रेटन्स हैं, ठीक है, Natural Vegetation को या कि वाइल्ड लाइफ को, ये किस तरह से मिटिगेट ये थ्रेटन्स किए जा सकेंगे, ठीक है, इनको किस तरह से प्रोटेक्ट किया जाएगा Natural Vegetation को या वाइल्ड लाइफ को, अब हम ये पढ़ने वाले हैं। Some school, school children were visiting an exhibition on handicrafts. आधे स्कूल के बच्चे हैं जो नुमाइश घर में गए हैं हैंडीक्राफ्ट के नुमाइश में, ठीक है। The articles in the exhibition were collected from different parts of the country. अब जो यहाँ पर चीज़ें हैं इस नुमाइश में, ठीक है, वो कलेक्ट की गई हैं, वो जमा की गई हैं कंट्री के मुख्तलिफ हिस्सों में, हिस्सों में से ला के जमा की गई हैं, ठीक है। Mona picked up a bag and exclaimed. Mona जो है उसने एक बैग एक उठाया और एक्सक्लेम किया, ठीक है, this is a beautiful hand bag. तो कहा कि यह क्या है, बहुत ही खूबसूरत बैग है। एक्सक्लेमेशन का ये आपके पास सिंबल भी है, ठीक है। Yes it is made from jute, the teacher said. Teacher ने कहा हाँ बिल्कुल ये बहुत ही सुंदर बैग है, ये किसका बना हुआ है, जूट का बना हुआ है, टीचर ने कहा। Do you see those baskets, lamps, shades and chairs, those are made of canes and bamboos. तो इसने कहा कि आप देख रही हैं ये बास्केट, ये लैंप, ये शेड्स, ये चेयर वगैरह, ठीक है, जो ये चीज़ें हैं ये किसकी बनी है, कैन्स और बम्बूज की बनी हुई हैं। In the eastern and the north eastern humid region of India bamboo grow in plenty. अब ईस्टर्न या कि north eastern, uh, region of India की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर बम्बू जो होते हैं वो प्लेंटी में ग्रो होते हैं, ठीक है, बहुत ग्रो होते हैं, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूँ नॉर्थ ईस्टर्न या कि ईस्टर्न इंडिया कौन सा हिस्सा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर ड्रा कर लेते हैं, मैप थोड़ा ड्रा कर लेते हैं, यहाँ मैप ड्रा कर लेते हैं, ठीक है। अ, ये मैं मान लो आप, ये मैं छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, ये इंडिया मान लेते हैं हम, यहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है बनाना। तो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ये हो गए, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ये होते हैं। तो यहाँ पर क्या गंगा ग्रो होता है, बम्बू ज़्यादा ग्रो होता है।
Jessie was excited to see silk scarf. अब जेसी जो है वो एक्साइट हो जाती है सिल्क की स्कार्फ को देख के, ठीक है। सी दिस ब्यूटीफुल स्कार्फ, बोला कि देखो ये कितनी खूबसूरत स्कार्फ है। The teacher exclaimed, explained that the silk is obtained from silk worm that are bred on mulberry trees. तो टीचर ने कहा, ठीक है, जो ये सिल्क है ये कहाँ से आता है? सिल्क वर्म से आता है, जो कि मलबरी ट्री, मर्बल, मलबरी ट्री को खाता है, फिर ये सिल्क प्रोड्यूस करता है। The children understood that plants provide us with many different products that we use in our day-to-day life. तो बच्चों को ये मालूम हो गया, उनको अंडरस्टैंड हो गया, ठीक है, कि जो प्लांट्स हैं ये हमें प्रोवाइड करते हैं बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी प्रोडक्ट्स, ठीक है, जो कि हम, हम आम अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Natural vegetation and wildlife exist only in the narrow zone of contact between the lithosphere, hydrosphere and atmosphere that we call biosphere. अब जो Natural Vegetation है, ठीक है, या कि वाइल्ड लाइफ जो है वो कहाँ एग्जिस्ट होती है? ये एक नैरो जोन एक है जो इसी लिथोस्फीयर पे, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर के दरमियान में एग्जिस्ट है, ठीक है। लिथोस्फीयर पे देखो तो आप, आपको लिथोस्फीयर किससे कहते हैं? रॉकी स्फीयर, ठीक है, माउंटेन्स वगैरह। तो आप यहाँ पर देखोगे यहाँ भी मिलेगा। हाइड्रोस्फीयर किसे कहते हैं? वाटर बॉडीज, यहाँ पर भी आपको, अ, वाइल्ड लाइफ मिलेगी, ठीक है। एटमॉस्फेयर में देखो तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगी? यहाँ भी एनिमल्स वगैरह, बर्ड्स वगैरह मिलेंगे। हर जगह पर आपको लिविंग बॉडीज़ मिलती हैं, चाहे लिथोस्फीयर हो, हाइड्रोस्फीयर हो, एटमॉस्फेयर हो। You will find on, uh, all these very spheres, uh, living bodies, ठीक है। तो इससे हम क्या कहेंगे? This is called as biosphere. जब आपको इन चीज़ों में क्या मिलेंगे? लिविंग बॉडीज़ मिलेंगी, ठीक है, तो उससे बायोस्फीयर हम कहेंगे। In the biosphere living beings are interrelated and interdependent on each other for survival. तो बायोस्फीयर की अगर हम बात करते हैं, जो लिविंग बॉडीज़ होती हैं, जानदार चीज़ें जो होती हैं, वो एक दूसरे से क्या होती हैं? इंटर रिलेटेड, ठीक है, यानी एक दूसरे पे क्या करती हैं, अ, दारोमदार रखती हैं, इंटरडिपेंडेंट होती हैं, ठीक है, किसके लिए? अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए। This life supporting system is known as ecosystem. तो इस लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम को क्या कहते हैं? इकोसिस्टम कहते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि एक बायोस्फीयर है, ठीक है, जहाँ पर हमें बहुत सारी चीज़ें, मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास हैं। फॉर एग्जांपल गोट है, फिर, उम, उसके बाद लायन है, फिर उसके बाद स्कैवेंजर है, ये सारे एक दूसरे को खाते हैं, ठीक है, तो एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं। इसी तरह से ट्रीज़ हैं, ट्रीज़ को गोट खाती है, गोट को, अ, कौन खा लेता है, लायन खा लेता है, फिर जब वो मर जाता है, वो डेड हो जाता है, उसको स्कैवेंजर्स खाते हैं, ठीक है। तो जब वो मर जाते हैं तो उसको बैक्टीरिया वगैरह वगैरह खाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये एक दूसरे पे बहुत क्या है, डिपेंडेंट है फूड के लिए स्पेशली।
Vegetation and wildlife are valuable resources. Vegetation और वाइल्ड लाइफ जो है ये बहुत ही वैल्यूएबल resources हैं हमारे लिए, इनका बहुत ही वैल्यू है, ठीक है, बहुत ही कीमती है। Plants provide us with timber, give shelter to animals, provide oxygen to we breathe, protect, uh, soil, essential for growing crops. तो प्लांट्स जो हैं ये प्रोवाइड करते हैं हमें क्या, टिम्बर जलाने की लकड़ी, शेल्टर देते हैं एनिमल्स को, रहने की जगह देते हैं एनिमल्स को, ऑक्सीजन हमें प्रोवाइड करते हैं जो कि हम क्या करते हैं, पीते हैं, ठीक है, और अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। प्रोटेक्ट Soil, Soil को बचाते हैं, ठीक है, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है क्रॉप्स को उगाने के लिए। एक्ट एज शेल्टर बेल्ट्स, ठीक है, शेल्टर बेल्ट्स की तरह हमारे पास रहते हैं, ठीक है, जहाँ पर आपको मैंने शेल्टर, शेल्टर बेल्ट्स बढ़ाया था कि इस तरह से किसी जगह पर, नंगी जगह पर, ठीक है, जहाँ पर पेड़ ना हो तो वहाँ पर ऐसे शेल्टर बेल्ट्स लगाए जाते हैं। अगर विंड आ विंड आ जाए तो Soil बच जाती है, ठीक है, Soil डिग्रेड नहीं होती है। मैंने आपको इसी चैप्टर में पढ़ाया, आप देख लेना। तो इस तरह से ये काम आते हैं। Help in storage of underground water, तो हमारे यहाँ जो पेड़ पौधे हैं ये हम क्या करते हैं, हेल्प करते हैं अंडरग्राउंड स्टोरेज ऑफ वाटर में, ठीक है, ज़मीन के नीचे जो हम पानी हमारे पास स्टोर होता है उसमें भी ये बहुत हेल्प करते हैं। Give us fruits, nuts, latex, turpentine, oil, gums, medicinal plants and also the paper that is so essential for your studies. तो ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि फ्रूट्स, नट्स वगैरह हैं, ठीक है। तो खासकर अगर पेपर की बात की जाए तो हमारी स्टडीज़ के लिए क्या है, बहुत ही एसेंशियल है। ये भी हम कहाँ से लाते हैं, इन्हीं प्लांट्स से लाते हैं। There are innumerable uses of plants and you can add some more. यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो क्या है, प्लांट्स के बहुत सारे क्या है, इन्यूमरेबल यूज़ हैं, ठीक है, हम काउंट नहीं कर सकते कि कितना हम इनको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इस कुछ ऐड करिए, ठीक है। Wildlife includes animals, birds, insects as well as the aquatic life forms. Wildlife में क्या इंक्लूड होता है, एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, ठीक है। एनिमल्स यानी कि जानवर हैं, बर्ड्स परिंदे, इंसेक्ट हो गए, कीड़े मकोड़े वगैरह, ठीक है। As well as aquatic life form. Aquatic life form किससे कहते हैं, जो लाइफ किस में होती है, वाटर बॉडीज़ में होती है, ठीक है, पॉन्ड्स वगैरह में होती है, तो इससे कहते हैं एक्वेटिक लाइफ फॉर्म, ठीक है। मछली वगैरह जो ऐसी चीज़ें होती हैं ये एक्वेटिक लाइफ फॉर्म वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है, इनकी एक्वेटिक लाइफ होती है। They provide us milk, meat, hides and wool. इन चीज़ों से हमें क्या मिलता है, वाइल्ड जो एनिमल्स होते हैं इनसे हमें मिल्क मिलता है, मीट मिलता है, ठीक है, हाइड्स एंड वूल वगैरह मिलता है, ठीक है। Insects like bees provide us honey, help in pollination of flowers and have an important role to play as decomposers in the ecosystem. अगर इंसेक्ट्स की बात की जाए, जैसे कि बीज है हमारे पास, ठीक है, शहद की मक्खियाँ जो होती हैं, मधुमक्खी, ठीक है, वो हमें प्रोवाइड करती है हनी, ठीक है। हनी किससे कहते हैं? शहद से कहते हैं। और ये हमें करती है हेल्प पोलिनेशन, ठीक है, पोलिनेशन ऑफ फ्लावर्स में, ठीक। तो ये आप साइंस, ये एक साइंस टर्म है, आप बायोलॉजी में पढ़ लोगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं किसमें? डिकम्पोजर्स इन इकोसिस्टम में भी, ठीक है। The birds feed on insects and acts as decomposers as well. जो बर्ड्स होते हैं ये कीड़े कीड़े मकोड़े खाते हैं, ठीक है, इंसेक्ट्स खाते हैं, कीड़े वगैरह, तो इस तरह से ये डिकम्पोजर्स भी होते हैं, ठीक है। डिकम्पोजर किससे कहते हैं? जब बड़ी कोई कम्प्लेक्स बॉडी को छोटा छोटा करके खा ले कोई चीज़ ना, तो उसे डिकम्पोजर कहेंगे, ठीक है। जो अब बॉडी को खाने वाली चीज़ होती है तो इससे क्या कहते हैं? डिकम्पोजर्स, ठीक। Vultures, due to its ability to feed on dead livestock, is scavenger and considered a vital cleanser of the environment. Vulture की अगर बात करते हैं, उसमें इतनी एबिलिटी होती है कि वो डेड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म को क्या कर लेती है, खा लेती है, लाइव स्टॉक को खा लेती है, ठीक है। ये एक स्कैवेंजर, स्कैवेंजर एक होती है। तो इस ये क्या है, ये बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है किसमें, हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करने में, ठीक है, साफ करने में। So animals, animals big or small, all are integral, integral to maintain balance in the ecosystem. तो इस तरह से जो एनिमल चाहे स्मॉल हो या बिग हो, ठीक है, बड़े हो या छोटे हो, ठीक है, ये क्या है, एक इंटीग्रल पार्ट है किसका, हमारे सिस्टम का, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या रखते हैं, हमारे जो इकोसिस्टम है इसको बैलेंस में रखते हैं। अगर किसी भी एक एनिमल को कोई प्रॉब्लम हो जाती है, किसी भी एक स्पेसीज को एक्सटेंशन का क्या पड़ जाता है, खतरा लाक हो जाता है, तो यह इससे क्या होगा, हमारा जो इकोसिस्टम है ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, ठीक। फॉर एग्जांपल अगर ट्रीज़ ख़त्म हो जाएंगे तो उसके साथ ही क्या हो जाएगा, पूरे इकोसिस्टम में इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। फिर हर्बीवोर्स नहीं रहेंगे, ठीक है, फिर कार्निवोर्स नहीं रहेंगे, क्योंकि ये एक दूसरे पे फीड करते हैं, तो सारे इकोसिस्टम में क्या हो जाएगा, एक खलल पैदा हो जाएगा, ठीक है, इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा। Distribution of natural vegetation, natural vegetation को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, ठीक है। The growth of vegetation depends primarily on temperature and moisture. अब जो वेजिटेशन होती है, ठीक है, ये जंगलात वगैरह होते हैं या बाकी पेड़ पौधे जो होते हैं, घास वगैरह, ठीक है, ये किस पे प्राइमरीली डिपेंड करते हैं, टेम्परेचर पे और किस पे, मॉइस्चर पे, ठीक है। कहाँ कितना टेम्परेचर है, दर्जा हरारत पे, और कितना कहाँ पर मॉइस्चर है, कितनी नमी है किस जगह पे, ठीक है, पानी वगैरह। The major vegetation type of world are grouped as forests, grasslands, scrubs and tundra. अब बड़े-बड़े अगर वेजिटेशन टाइप्स हम देखते हैं, ठीक है, तो ये कौन से हैं, फॉरेस्ट्स हैं, ग्रासलैंड्स हैं, स्क्रब्स हैं और टुंड्रा है, ठीक है।
In areas of heavy rainfall huge trees may thrive. अगर हैवी रेनफॉल के एरिया में हम देखते हैं तो बड़े बड़े पेड़ क्या हैं, उगते हैं, ठीक है, थ्राइव कहते हैं उगने में। The forests are thus associated with areas having abundant water supply. तो अब जो ये वाले फॉरेस्ट्स होते हैं जहाँ पर बड़े बड़े पेड़ पेड़ पौधे होते हैं, तो ये किसके साथ एसोसिएटेड होते हैं, जहाँ पर अबंडेंट वाटर सप्लाई होता है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी की सप्लाई होती है। As amount of moisture decreases the size of trees and their density reduces. जिस तरह से अमाउंट ऑफ मॉइस्चर क्या होता है, डिक्रीज होता है जहाँ जहाँ पर, ठीक है, तो उसी हिसाब से वहाँ के साइज़ ऑफ ट्रीज होता है या कि उनकी डेंसिटी रिड्यूस हो जाती है। यूँ मान लो कि जहाँ पर पानी ज़्यादा है, मॉइस्चर ज़्यादा है, वहाँ पर पेड़ पौधे घने भी हैं और बड़े भी हैं। Short stunted trees and grasses grow on in the region of moderate rainfall, forming the grassland of the world. अब शॉर्ट स्टंटेड ट्रीज जो होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे पेड़ पौधे जो होते हैं, और ग्रास कहाँ पर ग्रो होता है, जहाँ पर मॉडरेट रेनफॉल होती है, ठीक है, ना ज़्यादा रेनफॉल होती है ना ज़्यादा टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, grass land of the world होते हैं ऐसी जगह। Thorny shrubs and scrubs grows in dry areas of low rainfall. अब थॉर्नी श्रब्स और स्क्रब्स जो हैं ये कहाँ पर ग्रो होते हैं, जहाँ पर बहुत कम बारिश पड़ती है। In such areas, plants have deep roots and leaves with thorny and waxy surface, reduce loss of moisture through transpiration. अब ऐसे एरियाज में क्या होता है, जो पेड़ पौधे होते हैं, ठीक है, इनकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा गहरी होती हैं और जो इनके लीव्स होते हैं वो थॉर्नी होते हैं, ठीक है, वैक्सी सरफेस होती है। इससे क्या होता है कि जो लॉस ऑफ मॉइस्चर होता है प्लांट्स में, ठीक है, जब ट्रांसपायरेशन वगैरह होती है तो वो बच जाता है, वो बहुत कम होता है, ठीक है, ये पानी को स्टोर करके रखते हैं ऐसे प्लांट्स, ठीक। Tundra vegetation of collar cold polar region comprise of moss and lichens. अब अगर टुंड्रा वेजिटेशन की बात करते हैं, ये कोल्ड पोलर रीजन होते हैं, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, लाइचनस वगैरह, ठीक है। तो पोलर रीजन कौन से होते हैं, मैं आपको यहाँ पर ग्लोब बना के दिखाता हूँ, ठीक है। इस तरह से लैंड नहीं है तो इस वक्त ड्राइंग ऐसी ही होगी, ठीक है। तो ये हो गया इक्वेटर, आपको आप जानते हो, ठीक है। ये एरिया हो गया इक्वेटोरियल, ठीक है, ये हो गया ट्रॉपिकल थोड़ा, ये वाला, ठीक है। इसके बाद होता है सब ट्रॉपिकल, उसके बाद होता है इक्वेटोरियल, ठीक है। जो लास्ट पे यहाँ पर पोलर रीजन होता है, ये हो गया इक्वेटोरियल एरिया, ठीक है। यहाँ पर बहुत सर्दी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी वेजिटेशन उगती है, लाइचनस वगैरह, ठीक है, मास छोटे छोटे घास के तिनके वगैरह, ऐसे ऐसा मान लें आप।
Today there are many more people in the world than there were two centuries back. अगर आज हम देखते हैं ना, दो सेंचुरीज पहले कितने लोग थे, ठीक है, 200 साल पहले कितने लोग थे, उसके आज डबल हो चुके हैं। अगर 200 साल पहले आ, मान लेते हैं फिफ्टी करोड़ थे, ठीक है, अब क्या हो गए, अब उसके डबल हो चुके हैं, हंड्रेड करोड़ हो चुके हैं, ठीक है, तो ऐसा हो गया है। To feed the growing number large areas of forests have been cleared to grow crops. अब जब इन डबल नंबर को हम हमें क्या करना है, फूड प्रोवाइड करनी है, ठीक है, तो क्या करते हैं, फॉरेस्ट को क्लियर कर देते हैं, फॉरेस्ट यानी डिफॉरेस्टेशन कर देते हैं, तो वहाँ पर इंस्टेड क्या उगाते हैं, क्रॉप्स उगाते हैं, ठीक है। Forest cover all over the world is vanishing rapidly. Forest cover जो है पूरी दुनिया के ऊपर क्या हो रहा है, ये ख़त्म हो रहा है और जल्दी ही ख़त्म हो रहा है। There is an urgent need to conserve this valuable resource. अब यहाँ पर बहुत ही अर्जेंट नीड है कि हम कंजर्व करें अपने इस वैल्यूएबल रिसोर्स को, ठीक है, बचा के रखें। Conservation of natural vegetation and wildlife. अब हम क्या कर रहे हैं, कंजर्व कर रहे हैं Natural Vegetation को या कि वाइल्ड लाइफ को। Forests are our wealth. Forests जो है ये क्या है, हमारी वेल्थ है, ठीक है, फॉरेस्ट्स हमारी दौलत है, ये मान लो तुम। Plants give shelter to the animals and together they maintain the ecosystem. जो प्लांट्स हैं ये शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, रहने के लिए जगह प्रोवाइड करते हैं एनिमल्स को और मेंटेन करते हैं इकोसिस्टम को, ठीक है। जैसे आपको मैंने एग्जांपल दी थी कि अगर प्लांट्स ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है, ग्रास वगैरह ख़त्म हो जाएगा, तो जो हर्बीवोरस हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, उसके साथ फिर जो कार्निवोरस, ओमनीवोरस, फिर बेड़ा ही गर्क हो जाएगा इकोसिस्टम का, ठीक है। तो इस तरह से ये इकोसिस्टम को मेंटेन करके रखते हैं। Changes of climate and human interference can cause the lost, loss of natural habitats for the plants and the animals. अब जब क्लाइमेट चेंज होता है, ठीक है, और जो ह्यूमन इंटरफेरेंस होती है, इससे क्या हो सकता है, लॉस ऑफ नेचुरल हैबिटेट हो सकता है प्लांट्स का, ठीक है, और एनिमल्स का। Many species have become vulnerable or endangered and some are on the verge of extinction. बहुत सारी ऐसी स्पीसीज हैं, बहुत सारी ऐसी नस्लें हैं बहुत सारी चीज़ों की, ठीक है, जो क्या है बिल्कुल वल्नरेबल है, ठीक है, बिल्कुल एंडेंजर्ड है, ख़त्म होने पे है, ठीक है। और आदि क्या है, लगभग आने वाले सालों में वो भी इस स्टेज पे पहुंच जाएंगे कि उनको भी कहा जाएगा कि ये भी ख़त्म होने वाली हैं। They are on the very verge of extinction. Deforestation, soil erosion, construction activities, forest fires, tsunamis and landslides are some of the human and natural factors which accelerate the process of extinction of these resources. अब डिफॉरेस्टेशन की अगर हम बात करते हैं, जंगलात को काट देते हैं, Soil इरोजन होता है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़, ठीक है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज वगैरह बनाई जाती हैं, फॉरेस्ट फायर्स, ठीक है, जंगल में आग लग जाती है, सुनामीज आ जाते हैं, लैंडस्लाइड्स आ जाते हैं, ठीक है। ये कुछ ह्यूमन फैक्टर्स हैं आधे और आधे नेचुरल फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, process of extinction of these resources हो जाती है।
यानी कि ये जो रिसोर्स है हमारे पास ये ख़त्म हो जाते हैं। One of the major concern is the poaching which result in a sharp decline in the number of the particular species. इनमें से एक बहुत बड़ा एक कंसर्न एक है जिसे पोचिंग कहते हैं, शिकार करना, ठीक है, पोचिंग कहते हैं हंट करना, हंटिंग करना। तो इसमें क्या होता है, शार्प डेक्लाइन हो चुकी है नंबर ऑफ पर्टिकुलर स्पेसीज की। कोई पर्टिकुलर स्पेसीज है, कोई एक जानवर की एक नस्ल एक है, ठीक है, जिसको हम क्या करते हैं, हम लोग मारते हैं, ठीक है, उसका शिकार करते हैं। तो इससे क्या हो गया, इसके नंबर क्या हो गए, बहुत रिड्यूस हो गए हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। जैसे कि अगर इस पर बहुत ही बड़ा क्या है, बहुत ही बैन है, ठीक है, ये लीगली तौर पर इस पर बैन किया गया है। अगर किसी चीज़ को आप पोच कर रहे हो, ठीक है, या हंट कर रहे हो, तो उस पर आपको लीगली आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। यहाँ पर जैसे सलमान खान के खिलाफ ब्लैक बक को उसने मारा था, फिर उसके खिलाफ क्या हुआ, एक्शन लिया है, एंड स्टिल उसका मसला जो है वो कोर्ट में अब भी चल रहा है। The animals are poached for collection in illegal trade of hides, skins, nails, teeth, horns as well as feathers. तो एनिमल्स जो हैं इन्होंने पोचिंग किया, एनिमल्स का पोचिंग हुई, सॉरी, किसके लिए, हम इनसे क्या कलेक्ट करते हैं, क्या कलेक्ट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि इनके टीथ्स होते हैं, नेल होते हैं, हॉर्न वगैरह, ठीक है, सींग वगैरह, या कि सिकन, ये चीज़ें हम क्या करते हैं, इनसे कलेक्ट करते हैं, या कि फीदर्स, पर वगैरह होते हैं, ये इनसे हम कलेक्ट करते हैं और इनकी इलीगल ट्रेड करते हैं। इलीगल किससे ट्रेड किससे कहते हैं, गैर कानूनी तिजारत, जो हमें कानून अलो ना कर रहा हो, ठीक है। Some of these animals are tiger, lion, elephant, deer, black buck, crocodile, rhinoceros, snow leopard होगा आगे से, ठीक है। तो कुछ एनिमल्स हैं जैसे कि टाइगर है, लायन है, एलिफेंट है, black buck, crocodile, rhinoceros, snow leopard, ostrich and peacock. ये चीज़ें हैं, इनकी हम क्या करते हैं, हंटिंग करते हैं और इनको बहुत ही क्या है, they are on the verge of extinction. These can be conserved by increasing awareness. अब इनको हम किस तरह से बचा सकते हैं, इनके बारे में हम अवेयरनेस दूसरे बंदे को पहुंचा सकते हैं, भाई इनको मारो मत, ये ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। National parks, wildlife sanctuaries, biosphere reserves are made to protect our natural vegetation and wildlife. National parks बनाए गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई गई, बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए गए, ठीक है, किस लिए बनाए गए, to protect natural vegetation and wildlife, ताकि जो Natural Vegetation है इसको प्रोटेक्ट किया जाए और हमारी जो वाइल्ड लाइफ है इसको प्रोटेक्ट किया जाए, बचाया जाए, ठीक है। Conservation of creeks, lakes and wetland is necessary to save the precious resource from depletion. अब कंजर्वेशन हम करते हैं क्रीक्स की, ठीक है, लेक्स की, वेटलैंड्स की, क्यों कंजर्व करते हैं इनको, ताकि जो हमारा प्रीशियस रिसोर्स, ठीक है, प्रीशियस रिसोर्स जो है वाटर जैसे, वो डिप्लीट ना हो, ठीक है, ख़त्म ना हो। There is a balance in the environment if the relative number of species is not disturbed. तो यहाँ पर बैलेंस रहेगा, ठीक है, डिस्टर्बेंस नहीं होगी अगर जो नंबर ऑफ स्पेसीज हमारे पास अवेलेबल हैं इनको डिस्टर्ब ना किया जाए, इनको प्रिजर्व किया जाए, इनकी रिस्पेक्ट की जाए, ठीक है। Human activities in the several parts of the world have disturbed the natural Natural habitat of many species. तो क्या होता है, ह्यूमन एक्टिविटी जो होते हैं बहुत जगह पर इन्होंने क्या किया है, नेचुरल हैबिटेट जो स्पेसीज का उसको डिस्ट्रैक्ट कर दिया है, ठीक है, उसको फना कर दिया है। Due to indiscriminate killings, several birds and animals have either become extinct or are on the verge of extinction. ठीक है, इंडिस्क्रिमिनेट किलिंग, ठीक है, बेरहमी से मारना कुछ बर्ड्स को या कि एनिमल्स को, इससे क्या हुआ है, ये ख़त्म होने पे हैं या कि ख़त्म हो चुके हैं। Awareness programs like programs like social forestry and Vana Mahotsav should be encouraged at regional and community level. ठीक है, प्रोग्राम्स यहाँ पर अवेयरनेस प्रोग्राम्स लॉन्च करने चाहिए, ठीक है, खबरदार करने के प्रोग्राम्स हमें लॉन्च करना चाहिए, ठीक है, जिस तरह की सोशल फॉरेस्ट्री है, ठीक है, या कि ये क्या है वना महोत्सव, ठीक है, ये भी एक ऐसा ही प्रोग्राम है जिसमें ये अवेयरनेस दी गई हो होती होगी कि किस तरह से आप अपने फॉरेस्ट को प्रोवाइड कर सकते हो या कि लिविंग बींग्स जो है जो on the verge of extinction है या वगैरह, ठीक है, इसके बारे में क्या किया होगा, इसमें इसके बारे में अवेयरनेस प्रोवाइड की जाती होगी इस प्रोग्राम में, ठीक है, रीजनल लेवल पे या कि कम्युनिटी लेवल पे, लेकिन अवेयरनेस आपको देनी है। School children should be encouraged to bird watch and visit nature campus so that they appreciate the habit of varied species. अब जो स्कूल के बच्चे होते हैं उनको इनकरेज किया जाना चाहिए, ठीक है, बर्ड्स को दिखाना चाहिए, आप बर्ड्स को देखो, ठीक है, विजिट उनको करवाना चाहिए नेचुरल कैंप नेचर कैंपस में, ठीक है, और अप्रिशिएट करवाना चाहिए हैबिटेट ऑफ वेरिड स्पीसीज, जहाँ पर बहुत सारी किस्म की स्पीसीज रहती हैं। Many countries have passed laws against the trade as well as killing of birds and animals. बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने लॉ पास किए हैं इसके खिलाफ कि ट्रेड नहीं होगी किसकी, बर्ड्स की, ठीक है, बर्ड्स का वो स्किन, नेल्स, हॉर्न्स, टीथ वगैरह, ठीक है, या कि एनिमल्स की बिल्कुल ऐसी ट्रेड नहीं होगी, और किलिंग ऑफ बर्ड्स भी नहीं होगी और एनिमल्स की किलिंग भी नहीं होगी। In India killing lions, tigers, deers, great Indian bustard and peacock is illegal. अगर हिंदुस्तान की बात करते हैं तो यहाँ पर भी killing of lion, tiger, deer या कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है या कि पीकॉक है, ये बिल्कुल इलीगल माना जाता है। An international convention CITES has been established that lists several species of animals and birds in which trade is prohibited. एक कन्वेंशन एक है जिसको सिटीज़ कहते हैं, ठीक है, इसमें यह इस्टेब्लिश किया गया कि इसमें इस्टेब्लिश की गई है और इसमें कहा गया है कि सेवरल स्पेसीज जो है उनकी लिस्ट बनाई गई है, चाहे वो एनिमल्स हैं चाहे बर्ड्स हैं, ठीक है, कि इनकी ट्रेड करनी बिल्कुल क्या है, इनकी तिजारत करनी बिल्कुल प्रोहिबिटेड है, मना है, ठीक है। Conservation of plants and animals is an ethical duty of every citizen. Plants को कंजर्व करना और एनिमल्स को कंजर्व करना ये हर एक बंदे की फ़र्जी ड्यूटी है, ठीक है, हर एक सिटीज़न की, ठीक।
अब आप, आप देखो यहाँ पर सिटीज़ क्या है। The convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora. यहाँ पर क्या है, एक कन्वेंशन एक है इंटरनेशनल लेवल पे, जहाँ पर यह कहा गया कि जो एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, चाहे वो वा-, वाइल्ड फाना है चाहे फ्लोरा है, ठीक है, इस पर एक कन्वेंशन एक बनाई गई है, ठीक है, एक कमेटी एक बनाई गई है। As an international agreement between the governments, इसमें क्या किया गया है, हर एक गवर्नमेंट का, जिस गवर्नमेंट ने इसमें असाइन किया है तो उसको क्या किया गया है, एक एग्रीमेंट उनमें, उनके दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ है। It is, it aims to ensure that international trade in the, in specimen of wild animals and plants do not threaten their lives. इसमें यह इंश्योर किया गया है कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है उससे वाइल्ड एनिमल्स चाहे प्लांट्स हैं, ठीक है, इनको खतरा नहीं पहुंचाया जाएगा, ठीक है, उनके सर्वाइवल को। रफली 5000 species of animals and twenty eight thousand of, twenty eight thousand species of plants are protected. तो इसमें कहा गया है कि 5000 जो है स्पेसीज ऑफ एनिमल्स हैं और अट्ठाईस, अट्ठाईस हज़ार जो है twenty eight thousand species of plant जो है इनको प्रोटेक्ट किया जाएगा। Bears, dolphins, cacti, cholera, orchids and olives are some examples. ये कुछ एग्जाम्पल्स इसके दी गई हैं कि इनकी ट्रेड नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरह से हमारा दूसरे चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है geography का, 8th क्लास की geography का, सॉरी, ठीक है। तो क्या होगा इसके बाद हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे and then we move to the next chapter. Till that take care, bye.